Hello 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 everyone, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग चुस्त दुरुस्त तंदुरुस्त हो, mentally and physically fit and fine दोस्तों। तो दोस्तों आज से हम शुरू कर रहे हैं बहुत ही प्यारा सा हमारा batch for CA final audit. दोस्तों आप में से कुछ लोग इसको लाइव देख रहे हैं, कुछ लोग इसको रिकॉर्डेड देखने वाले हैं, लेकिन जैसा भी है ये बैच में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है और बहुत सारी प्यारी चीज़ें हम लोग करने वाले हैं दोस्तों। आइए एक एक करके हम लोग चीज़ों की शुरुआत करते हैं। अगर मैं बात करूं, सबसे पहले मेरी बात करूं as a professor, we are going to spend lot of time together. हम लोग अराउंड हंड्रेड आवर्स एक मेक के साथ बिताने वाले हैं, तो मेरे बारे में आपको पता होना चाहिए। आप में से कुछ बच्चे ऑलरेडी मेरे बारे में जानते होंगे, हो सकता है कुछ बच्चे मेरे बारे में जानते ना हो, तो मैं मेरे बारे में आपको कुछ बातें बता देता हूँ। दोस्तों खास बातें, आ, मैं इलेवन ट्वेल्थ एक साइंस स्ट्रीम का स्टूडेंट था, उसके बाद में भी आज आपके सामने खड़ा हूँ। इसका मतलब अगर आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो आपको डिस्करेज होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप बहुत अच्छे झंडे गाड़ सकते हैं, बहुत आगे बढ़ सकते हैं। देन दोस्तों I have been a rank holder, तो किस तरीके से मैंने रैंक ऑब्टेन किया, क्या अच्छी बातें की, वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और मैं आपको बता दूं आई हैव फेल्ड ऑल्सो, ठीक है। CA final में एक बार में एक ग्रुप निकला, फिर अगला ग्रुप निकला, तो कहीं ना कहीं फेलियर भी देखा है। तो क्यों फेलियर होता है और ऐसा क्या करें कि हमको फेलियर फेस ना करना पड़े, ये भी मैं आप लोगों को दोस्तों बताऊंगा। I have done my articleship from Pricewaterhouse Coopers Mumbai office. तो best of the audit environment जो होता है, ऑडिट प्रोसीजर्स जो होते हैं, ये सब कुछ दोस्तों मैंने देखा है। मैंने सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन का ऑडिट किया हुआ है। I have done audit of Vodafone, Nicholas Piramal, lot of listed companies, बड़े प्यारे ग्लैमरस ऑडिट भी किए हैं। IIFA awards, IIFA awards, Apsara awards, इनके भी ऑडिट किए हुए हैं। दोस्तों इन सब का नॉलेज कहीं ना कहीं मैं आपके साथ में शेयर करता रहूंगा। I have also clear two levels of C F A U S A, third level कभी दिया नहीं। तो कभी-कभी फाइनेंस एंगल भी ऑडिट के अंदर आता है। ऑडिट बड़ा ही प्यारा सब्जेक्ट है दोस्तों, सभी तरह के एंगल इसके अंदर आ जाते हैं, तो वो नॉलेज भी मैं आपके साथ में शेयर करता रहूंगा। And I wake up, I drink, I eat, I sleep, it's all about audit. Guys, I specialize in the subject of audit. काफ़ी सालों से, पंद्रह साल से ज़्यादा हो गए मैं ऑडिट सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ, तो दिन रात ये सब्जेक्ट के साथ रहता हूँ। तो इस वजह से जो बहुत ही प्यारा कंटेंट है मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ, बहुत प्यारा कंटेंट आपके लिए लेकर आता हूँ दोस्तों। I have taught across India, outside India, I have taught in Dubai, Mumbai, Pune, Delhi, all almost all the metros, uh, around 15-20 cities I have taught. तो सभी तरह के बच्चों का पूरा, uh, एक्सपोजर है, बच्चे क्या चाहते हैं क्या नहीं चाहते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से हम ये पूरा बैच करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये तो मेरे बारे में था, इट वाज, uh, अबाउट मी। अब, uh, बैच के बारे में बात कर लेते दोस्तों। बैच के बारे में अगर हम बात करेंगे तो बड़ा प्यारा सा हम लोग, uh, अराउंड 3 आवर्स के आसपास का सेशन रखेंगे और ये सेशन के अंदर डेफिनेटली बीच में एक छोटा सा ब्रेक भी होगा दोस्तों, चिंता मत करिए उस चीज़ की। और we are targeting around forty, forty lectures and around 100 hours का हम लोग कॉम्बिनेशन प्लान कर रहे हैं, जिसमें पूरा का पूरा ऑडिट हम लोग कवर करेंगे दोस्तों। Will be covering complete audit. हमारा अप्रोच कैसा रहेगा, how will be our approach? Approach बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही सिंपल सा अप्रोच रहेगा दोस्तों, ठीक है। एक हल्का फुल्का बैकग्राउंड आपको बताना, क्यों है कॉन्सेप्ट, क्या है कॉन्सेप्ट, उसके बारे में आपको बताना, और कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी। दोस्तों कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी क्या होती है? जब आप अपने लैंग्वेज में, भूल जाइए सब कुछ, अपने ओन लैंग्वेज में किसी कॉन्सेप्ट को अगर आप बात कर सकते हो, बोल सकते हो, तो वो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है। और आज भी ये 16 आने सच है कि conceptual clarity is going to be the most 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 important thing. और मैं पूरी, अ, जान लगा दूंगा और ये इंश्योर करूंगा कि आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जबरदस्त रहे। तो सबसे पहले कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी रहेगी। उसके बाद क्योंकि ये वॉल्यूमनेस सब्जेक्ट है, is a big volume, uh, subject, ठीक है, पूरा का पूरा मॉड्यूल हम लोग कवर करने वाले हैं। हमारी जो ऑडिट टाइटेनियम बुक है, जैसे 19 चैप्टर आईसीएआई के मॉड्यूल में है, वैसे 19 चैप्टर हमारे बुक में है, ठीक है, वही सीक्वेंस में। इनफैक्ट उसके अंदर का जो कंटेंट है वो भी वही सीक्वेंस के अंदर दिया हुआ है दोस्तों। So we are covering every damn thing, हम कुछ भी नहीं छोड़ रहे हैं दोस्तों, we are not leaving anything. तो पूरा कवरेज रहने वाला है। अब क्योंकि इतना वॉल्यूमनेस सब्जेक्ट है दोस्तों, मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा कि कौन से concepts A category, B category और सी कैटेगरी है, ताकि पहले दिन से आपके दिमाग में क्लैरिटी हो, यार इसका तो ओवरव्यू ही लेना है, इसको तो एक ही बार पढ़ के निकाल देना है और इसके ऊपर ही मुझे फोकस करना है, आगे लेकर चलना है, ताकि पहले दिन से आपके दिमाग में क्लैरिटी रहे। तो हम लोग वॉल्यूम को मैनेज करने के लिए प्रॉपर कैटेगराइजेशन करेंगे। मैं मेरा पूरा एक्सपर्टीज आपके साथ में शेयर करूंगा उस चीज को लेकर। और वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखने का तरीका। तो वॉल्यूम मैनेज करने के लिए एबीसी एनालिसिस के साथ साथ मैं आपको याद रखने के तरीके, कैसे याद रखना, कैसे पूरे सब्जेक्ट, इतने वॉल्यूम सब्जेक्ट को कैसे याद रखना, ये मैं आपको बताऊंगा दोस्तों।
दस से ज़्यादा अलग अलग टेक्निक्स है। बच्चों को कभी कभी ऐसा लगता है कि सिर्फ निमोनिक्स ही होते हैं, निमोनिक्स ही होते हैं कि बस निमोनिक्स दिमाग में रखो। निमोनिक मैं बोलता हूँ लास्ट ऑप्शन है। डेफिनेटली मैं भी निमोनिक्स आपको देने वाला हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से लास्ट ऑप्शन है याद रखने के लिए। उसके अलावा बहुत सारे बहुत प्यारे प्यारे, बहुत ही इफेक्टिव, बहुत अच्छे तरीके होते हैं और वो तरीके मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। तो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के बाद वॉल्यूम मैनेजमेंट के लिए एबीसी एनालिसिस रहेगा, आपका मेमोराइजेशन टेक्निक रहेगा, and the most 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 important thing दोस्तों, दोस्तों आ, बच्चे बोलते हैं कि ऑडिट में ग्रिप नहीं आता है और उसके लिए बहुत प्यारी चीज हम लोग करने वाले हैं। We are going to lovely thing. क्या करने वाले हम लोग दोस्तों? दोस्तों we are going to write, yes, हम लोग समरी बनाने वाले हैं। We are going to make summary, अपनी ओन हैंड रिटन समरी हम लोग बनाने वाले हैं पूरे उन्नीस चैप्टर की, जो भी सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है सबकी हम लोग समरी बनाने वाले दोस्तों, ताकि वो डेढ़ दिन में आप बड़े प्यार से बहुत अच्छे से सब कुछ कवर कर ले। तो दोस्तों लिखने वाले हम लोग, अगर आप मेरे साथ में लिखते इस बैच में तो चार चांद लग जाएंगे, क्योंकि जो चीज आपने लिखी है मेरे साथ में उसकी इस अंडरस्टैंडिंग गजब की होगी, रिटेंशन भी गजब का होगा। So highlight is going to be we are going to write. तो आप लोगों ने कम से कम तीन सौ पेज का, तीन सौ पेज का एक रजिस्टर, वो भी बड़ा वाला रजिस्टर, वो आपने बनाना चाहिए, ठीक है, और मेरे साथ साथ में लिखना चाहिए। बड़ी प्यारी आ, बड़ी प्यारी आ, आप नंबरिंग करिए पेजेस की, नंबरिंग करिए, और नंबरिंग करने के बाद में, ठीक है, आप उसको मेरे साथ साथ में लिखिए। जितना आप साथ साथ में लिखेंगे मेरे, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है। सो गाइज, ये हमारा अप्रोच रहने वाला है कि कैसे हम इस बैच में चीज़ों को कवर करने वाले हैं, क्या-क्या मटेरियल आपको मिलने वाला है, what material you are going to get. तो हमारी audit titanium book, audit titanium book आप लोगों को मिलने वाली है दोस्तों। ऑडिट टाइटेनियम बुक की अगर मैं ऑडिट टाइटेनियम बुक की अगर मैं बात करूं दोस्तों, ठीक है, तो आइए देखिए, तो आपको इस तरीके से पूरी की पूरी बुक मिलने वाली है। इसकी बुक की खास बात मैंने आपको बता दी, सारे चैप्टर्स मॉड्यूल के कवर्ड है और पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट वही सीक्वेंस में जो सीक्वेंस में हमारा नया कोर्स का मॉड्यूल है, पूरा फुल कवरेज है। सबसे खास बात है यहाँ पे हर कॉन्सेप्ट का कॉन्सेप्ट नंबर दिया है। तो दोस्तों हम लोग जब लिखेंगे ना तो ये कॉन्सेप्ट नंबर लिखेंगे, एब्सोल्यूट क्लैरिटी रहेगी कि कौन से कॉन्सेप्ट का हैंड रिटन नोट कहां पर है, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा आपके दिमाग में। तो कॉन्सेप्ट वाइज हम पूरा लिखने वाले हैं, हर कॉन्सेप्ट का नंबर दिया है and it is going to be the golden thing, ठीक है। इसका और भी आगे यूज आएगा, वो मैं आपको बताऊंगा। फिर क्या कोई कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है। जहां जहां पर भी कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन है, जहां जहां पर भी एमसीक्यू है, वो दिया हुआ है। तो हमारा एकदम सिंपल है, पूरे कॉन्सेप्ट्स करेंगे। मैं साथ साथ में क्यू एंड ए भी डिस्कस करूंगा कि ऐसा क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन आएगा, कुछ क्वेश्चन क्लास में भी लूंगा, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि अराउंड 600 क्वेश्चंस, अराउंड 600 क्वेश्चंस टू बी प्रिसाइज 590 परम क्वेश्चन बैंक में है। सारे स्टडी मटेरियल के आरटीपी, एमटी के सारे क्वेश्चंस वहां पर है। और उसमें से दोस्तों 450 क्वेश्चन के वीडियोस रेडी है और एक एक्सेल शीट में डाले हुए हैं। आप कभी भी किसी भी क्वेश्चन को सर्च करके सीधा उसको क्लिक करके उसका वीडियो आप देख सकते हैं। तो ये बहुत प्यारी चीज़ रहने वाली है कि हमारी ऑडिट टाइटेनियम बुक और परम क्वेश्चन बैंक ये दोनों आपस में लिंक्ड है दोस्तों। आपकी एमसीक्यू बुक भी पूरी तरीके से लिंक्ड है। तो डेली क्लास के बाद आज के क्वेश्चंस, आज के एमसीक्यूज आपने कर लिए, जीवन सफल है दोस्तों, ठीक है। तो और खास बात अगर टाइटेनियम की बोलूं, आपको कोई लंबे लंबे पैराग्राफ्स नहीं मिलने वाले। इसको पढ़ना इतना आसान रहेगा, इतना मजेदार रहेगा, आपको पूरा पॉइंट वाइज मिलेगा। देखिए दोस्तों, हर चीज बिल्कुल पॉइंट वाइज मिलेगी, you will be getting point wise, कोई लंबे लंबी चीजें नहीं है, पॉइंट वाइज है। इसको पढ़ना बहुत ज्यादा आसान है, बहुत ज्यादा सिंपल है, मजा आता है और याद रखना और भी आसान है क्योंकि पॉइंट वाइज सब कुछ दिया है। अगर आप उठाकर देखेंगे तो हमारे मॉड्यूल में पैराग्राफ के पैराग्राफ है, लेकिन हमारी ये बुक है जिसमें हर पॉइंट का हेडिंग भी दिया है कि ये पॉइंट किस पे हिट करता है, ये दिया हुआ है। इसकी सबसे खास बात है, आपको अक्रॉस द बुक मिलेगा, साथ में मेमोरी टेक्निक्स है वो भी इसको यहाँ पे मिल जाएगी। ऑडिट टाइटेनियम बुक के साथ साथ में दोस्तों आपको परम क्वेश्चन बैंक, आपको Param question bank one of the best question banks, हर क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर है और वहां पर पूरी कुंडली दी है कि ये कब कब कौन से कौन से एमटीपी, आरटीपी कहां कहां पूछा है, कितनी बार पूछा है, सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। इनफैक्ट ये भी दिया हुआ है, इवन दिस इज प्रोवाइडेड कि ये क्वेश्चन कौन से कॉन्सेप्ट पे है, ठीक है। आइए मैं आ, आपको बता देता हूं। तो अगर अभी पहले का एडिशन मेरे पास में खुला है तो वो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए आपको क्वेश्चन नंबर मिलता है, कौन से कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है, क्रॉस लिंकिंग मिलती है। किसी भी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन आपको कभी नहीं होता। दिखने के लिए दोस्तों बहुत ही छोटा सा फीचर है, बहुत छोटा सा फीचर है, लेकिन जो क्लैरिटी लाता है आपके दिमाग में, जो जबरदस्त सुकून लाता है आपके दिमाग में, ठीक है, जो टाइम सेविंग लाता है, वो जबरदस्त है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ओल्ड कोर्स में कितने बार आया, न्यू कोर्स में कहां कहां पे आया, पूरी कुंडली दी है। ऑब्वियस सी बात है, कॉमन सेंस की बात है। जो चीज को ज्यादा पूछा गया है, इंस्टीट्यूट के मटेरियल में ज्यादा रिपीट हुआ है दोस्तों, ठीक है, तो उसके वो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। और सारे सिमिलर क्वेश्चन क्लब्ड है, कोई भी रिपीटेशन नहीं है। लेकिन उसी क्वेश्चन को पूछने के अगर अलग-अलग तरीके हैं तो और करके दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। यहीं पे आपको दो तरीके हैं, दो तरीके कैसे पूछने के वो दिया है। और जो मैंने आपको बताया लगभग छह सौ में से 450 क्वेश्चंस दोस्तों, पूरा डेटाबेस रेडी है, ठीक है। मैं आपके साथ में लिंक शेयर करूंगा दोस्तों, तो वो, वो लिंक में आपको सभी चीजें मिल जाएगी। You will be getting every damn thing. तो आपको ये बुक मिलने वाली है। फिर अगर मैं बात करूं आपको इसके बाद MCQ book, MCQ book, MCQ book के अंदर भी पूरी नंबरिंग है, बिल्कुल ऐसा ही है, कब कब कहाँ पे एमसीक्यू कितने बार पूछा गया है, सब कुछ दिया हुआ है। ये भी आपके टाइटेनियम बुक के साथ में लिंक्ड है दोस्तों। और सबसे खास ये बैच के साथ हम लोग फाड़ू चार्ट बुक भी देंगे, आपको फाड़ू चार्ट बुक भी मिलेगी। लेकिन दोस्तों ये फाड़ू चार्ट बुक आपको बैच खत्म होने पे मिलेगी, क्योंकि ये कैसे बनने वाली है, जो क्लास में हम लोग प्यारे से हैंड रिटन नोट्स बनाने वाले हैं उसी के ऊपर बेस्ड ये चार्ट बुक रहेगी। बैच खत्म हो जाएगी, उससे कुछ दिनों में आपको ये चार्ट बुक मिल जाएगी। जो लोग बाद में देख रहे हैं उनको पहले दिन से चार्ट बुक मिल जाएगी, लेकिन कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है क्योंकि मैं तो सारी चीज लिखवाने ही वाला हूँ। So don't worry about that. तो आपको ये चार चीजें दोस्तों मिलने वाली है। You will be getting this four books. And now a lovely lovely thing, हमने एक बड़ा प्यारा सा टेस्ट पोर्टल रेडी किया हुआ है दोस्तों। रोज का मैं आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन डीपीक्यू दूंगा, आपको लिखना है और आपको अपलोड करना है। तो दोस्तों मैं, ठीक है, <laughs> तो मैं आप लोगों को, मैं आप, yes Jayant, I can see your comments definitely. हाँ, जहर भी जरूर मिलेंगे, CA final में भी दोस्तों जहर रहते हैं, लेकिन ऑफ कोर्स पहले दिन से जहर नहीं सुनाता हूं मैं, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। तो बहुत ही नए जहर मिलेंगे, गजब के जहर मिलेंगे, जिसको सुन के आपकी आत्मा तृप्त हो जाएगी, ठीक है। आपको ऐसा लगेगा ये जीवन, आ, का पर्पस मैंने अचीव कर लिया है। नाउ तो डीपीक्यू आपको मिलने वाला है, आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन लिख करके अपलोड करना है। हमारी टीम हर बच्चे का डीपीक्यू चेक करके देगी। जो बच्चे लाइव देख रहे हैं उनका भी चेक करके मिलेगा, जो बच्चे रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनका भी चेक करके मिलेगा। दोस्तों सबका चेक करके मिलने वाला है ये डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन। और उसके बाद में हमारे टेस्ट होंगे, वो टेस्ट भी सबके चेक करके मिलेंगे। बड़ा प्यारा सा पोर्टल है, उसके ऊपर आप अपलोड करिए, ठीक है। अ, मैं आप लोगों को बता दूं, आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है वही आपका यूज़र नेम है, वही आपका यूज़र नेम है और वही आपका पासवर्ड भी है। दोस्तों आप सब लोग जितने भी लोग रजिस्टर होते हैं, आ, आप लोगों को मैसेज या मेल आ जाएगा कि भाई ये हमारा पोर्टल है, यहाँ पे आपको चीज़ों को अपलोड करना है। यूज़र नेम पासवर्ड के बारे में मैंने बता दिया। कोई भी प्रॉब्लम, किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आपको ऑडिट सब्जेक्ट में जाता है एडमिन की चीज़ों को लेकर, तो आप नोट कर लीजिए दोस्तों। बहुत ही सिंपल सा हमारा ये nine three double two zero double one nine one five, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिए एडमिन स्टाफ चौबीस घंटे पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इसीलिए मॉर्निंग 11 A M to six P M ये आपके लिए अवेलेबल रहेगा। आपका एडमिन में टेस्ट पोर्टल में कुछ अगर आपको दिक्कत चले जाए, बुक्स के डिलीवरी में आपको कुछ प्रॉब्लम है, इंस्टॉलेशन में कोई भी दिक्कत है, इनको कांटेक्ट करिए। इनको आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। आप इनको व्हाट्सएप डेफिनेटली व्हाट्सएप आप जब चाहे तब करिए, लेकिन ये आपको रिस्पॉन्ड करेंगे ये समय के अंदर, ठीक है। तो उस बात का ख्याल रखिए, सारी क्वेरीज आपकी यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी, बिल्कुल चिंता की कोई बात नहीं है दोस्तों। और मैं आप लोगों को बता दूं, जस्ट अ मिनट, अगर आपको एक ग्रुप ज्वाइन करना होगा, एक ग्रुप ज्वाइन करना होगा CA Final Audit का, मैं अभी आप लोगों को उसका क्यूआर कोड बता रहा हूं, ठीक है, और उसका नाम भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो आप ये क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं, देखिए फोटो भी है वहां पे, क्यूआर कोड स्कैन करिए और ये ग्रुप में आप ज्वाइन करिए। ये लेटेस्ट हमने हमारा ग्रुप बनाया हुआ है, इस पे ज्वाइन करिए। यहाँ पे एक टॉपिक रहेगा हमारे बैच का, वहां पे आपके सारे अपडेट्स आते रहेंगे, सभी चीजें, all of them will be there, ठीक है। तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। This Q R code needs to be, needs to be joined, ठीक है। यहीं पे सारे अपडेट्स आपको मिलेंगे, जो मैं रोज के नोट्स लिखवा रहा हूँ यहीं पे आपको मिलेंगे। हर लेक्चर के बाद में मैं आपको ऑडियो रिवीजन देने वाला हूँ दोस्तों, वो ऑडियो रिविजन्स भी आपको यहीं पर मिलने वाले हैं सारे के सारे, ठीक है।
और जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बोली है, हमारी पूरी कोशिश रहेगी इसको एंटायरिटी में हंड्रेड परसेंट हम आपको प्रोवाइड करें और आपका सब्जेक्ट बहुत प्यारा बने और इस बार ऑडिट में भी अस्सी पार, ठीक है, ये आप लोगों का टारगेट रहे दोस्तों। आइए दोस्तों, तो मैंने मेरे बारे में आप लोगों को बता दिया, बैच के बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे दी कि क्या रहने वाला है, कैसे रहने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं। Now just a minute guys, okay guys, अब मेरे साथ साथ में आप लोगों को लिखना शुरू करना है, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, एज I said, मेरे साथ साथ में जितना लिखेंगे आप उतना बढ़िया। CA final audit कितना प्यारा सब्जेक्ट है, ठीक है। अगर इसकी बात करें तो हम लोग इसको डिवाइड कर सकते हैं तीन पार्ट्स में, मोटा मोटी तीन पार्ट्स में दोस्तों हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। आपके चैप्टर वन टू चैप्टर इलेवन, ठीक है, ये वो चैप्टर है जो बेस्ड है on standards on auditing essays. इसमें काफी सारे नए स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट ने इंट्रोड्यूस किए हुए हैं और कुछ स्टैंडर्ड्स हैं जो पुराने कैरी फॉरवर्ड होते हैं उसमें, लेकिन कुछ बातें अलग होती है, कहीं पे कम है कहीं पे ज्यादा है चीजें एज कंपेयर टू इंटर, ठीक है। हमारे पूरे मॉड्यूल के हिसाब से आरटीपी एमटीपी में जो उन्होंने टारगेट किया है उसके हिसाब से हमने पूरे नोट्स बना के रखे हुए हैं। तो एक आपका एसे बेस्ड है। फिर मैं अगर आपको बात करूं तो आपका नेक्स्ट है चैप्टर ट्वेल्व टू चैप्टर एटीन, ठीक है। ये मैं अदर चैप्टर्स अदर चैप्टर्स करके आपको बोलूंगा, और फिर चैप्टर 19 प्रोफेशनल एथिक्स। प्रोफेशनल एथिक्स आपके सक्सेस, आपका सक्सेस का राज दोस्तों यही से निकलने वाला है। CA final audit के अंदर आप जो चौके छक्के मारने वाले हो, प्रोफेशनल एथिक्स से वो रास्ता गुजरता है। क्यों गुजरता है वो आपको जल्दी समझ में आ जाएगा। तो अगर मैं एसेस की बात करूं दोस्तों, सो दैट इज एसे बेस्ड जो चैप्टर्स है, that is going to account for around approximately 50 marks. मैं 100 मार्क का मतलब 100 मार्क के हिसाब से बोल रहा हूँ, पेपर लेकिन आता है अराउंड 120 मार्क्स का, तो 20-20% इंक्रीज आप मानकर चलिएगा। जो इंस्टीट्यूट ने वेटेज दिया वो मैं आपको बता रहा हूँ। Around 50 marks, around 50 marks are going to come from standards on auditing. फिर अगर मैं बात करूं अदर चैप्टर्स, अराउंड 30 मार्क्स और प्रोफेशनल एथिक्स अराउंड 20 मार्क्स दोस्तों। Now so this is going to be a super super important thing, ठीक है। 50 30 30 120 करेंगे तो आप 20-20% और मार्क्स आप इंक्रीज करके चल सकते हैं दोस्तों। तो ये तीन मोटा मोटी पार्ट्स है जिसमें हम पूरे सब्जेक्ट को डिवाइड कर सकते हैं। इसमें मैं आपको बता दूं, secret to success, secret to success है जो बच्चे इग्नोर करते हैं, ये है प्रोफेश-, प्रोफेशनल तो करते हैं अच्छे से, अदर चैप्टर्स। ये दोनों मिलाकर 50 मार्क है दोस्तों, ठीक है। ये जो दोनों मिलाकर 50 मार्क है, इसको, इस पे कमांड लाना और इसको अचीव करना कंपैरेटिवली आसान है, इट इज इजी। ये आपका रहने वाला है secret to success. This is going to be secret to success. मक्खन जैसे, मक्खन जैसे बिल्कुल रहेगा ये। 50 में स्कोरिंग बहुत ज्यादा हो सकती है, यहां पे स्कोर करने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है, बट डेफिनेटली हम लोग सब कुछ कवर करने वाले हैं। We are going to cover everything. और ये जो 50 मार्क है ये भी इंपॉर्टेंट है भाई। अगर हमको 80 पार जाना है, 80 पार जाना है तो सब कुछ हमको कवर करना है। But this is going to be secret to success, your chapter number 12 to chapter number 19 दोस्तों, ठीक है। दोस्तों मैंने आप लोगों को सब्जेक्ट के बारे में भी बता दिया। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। We are going to start with very important chapter, we are going to start with very important chapter number 19। अगर आपके पास में आज नोट्स नहीं भी है तो बिल्कुल चिंता मत करिए, बस मेरे साथ साथ में लिखते रहिए। आप ध्यान रखिए, ये बैच में अगर आप मेरे साथ साथ लिखते गए ना तो सब कुछ अपने आप सेट हो जाएगा। Everything will be absolutely fine. आइए दोस्तों, तो आपके मन में कोई भी सवाल हो, कोई भी डाउट है, मुझसे बेझिझक बात करिए, ठीक है। क्लास के दौरान, क्लास के बाद, जब भी आपका मन करे मेरे साथ में बिल्कुल आप बात करते जाइए। आइए, so we are going to start with chapter 19, professional ethics. और जैसा मैंने आपको बताया, आप जितना मेरे साथ साथ में लिखेंगे बात बनती जाएगी। अब हम ये चैप्टर को पहले पेज से शुरू नहीं करने वाले हैं, ठीक है। पहले पेज से हम लोग शुरू नहीं करने वाले। इसकी अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो इसको भी हम लोग कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। We can divide in some parts, three parts again. जो आपका चैप्टर के अंदर पार्ट 1 है, ठीक है, ये आपका फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस्ड है। और मैं तो जानता ही हूँ फंडामेंटल प्रिंसिपल से आपको कितना प्यार है, ठीक है, इसलिए मैं वो सबसे पहले नहीं लेने वाला, ठीक है। नहीं, सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों। ये पर्टिकुलर चैप्टर में आपको केस स्टडीज आने के बहुत ज्यादा चांसेस है और हर चीज पे आपको केस स्टडीज आएंगे। पार्ट 2 की अगर मैं बात करता हूं तो आपका सीए एक्ट, सीए एक्ट 1949 के ऊपर पूरा का पूरा बेस्ड है ये। और पार्ट 3 की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, तो ये शेड्यूल्स प्लस गाइडलाइंस के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। 3 पोर्शन है दोस्तों, और हम लोग शुरुआत करने वाले पार्ट 2। पहले पार्ट 2 करेंगे, पार्ट 3 करेंगे, क्योंकि उसका इंपॉर्टेंस ज्यादा है, उसका इंपॉर्टेंस ज्यादा है, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, ठीक है। ये पढ़ने के बाद में आपको ऐसा लग सकता है, अरे भाई साहब सीए के ऊपर कितने सारे रिस्ट्रिक्शंस है, किसी ने कोई पहले बताया क्यों नहीं, इतने सारे रिस्ट्रिक्शंस है चार्टर्ड अकाउंटेंट के ऊपर। तो ये पार्ट 2 और पार्ट 3 में हम लोग पढ़ेंगे और उसके बाद हम लोग पार्ट 1 के ऊपर आएंगे फटाफट करके, ठीक है। आइए दोस्तों, तो हम लोग थोड़ा सा स्क्रॉल करते जाएंगे, पहले पोर्शन को हम लोग, ठीक है, बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले हमारा शुरू होता है, first we are starting with CA act में Just a minute guys. So we are starting with concept number 580, membership. Membership of the institute. एक मिनट मेरे प्यारे दोस्तों, ये स्क्रीन कट क्यों रही है? ये स्क्रीन नहीं कटनी चाहिए थी। कोई बात नहीं, कट रही है तो उसको अनकट कर देंगे। अनकट करना बहुत जरूरी है। हाँ, अब ये अनकट हो रही है। जस्ट अ मिनट फ्रेंड्स, ओके, यहां से भी कट हो रही थी दोस्तों, जियो की अच्छी बात नहीं है। कैसे हुआ ये, क्यों हुआ कट, नहीं होना चाहिए था, लेकिन हम इसको सुधार चुके हैं। ओके, तो कोई भूत आया और हमारी सेटिंग्स को छेड़ गया। सर क्या बोल रहे हो सर, आप क्या बोल रहे हो? Yes now guys we are through. अब हमको बैलेंस रखना पड़ेगा मेरे और स्क्रीन के साथ। Okay guys, now we are ready. Okay, तो आइए दोस्तों, सबसे पहला टॉपिक है आपका बिल्कुल भी सी कैटेगरी का। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं आप लोगों को पूरा मार्किंग करते जाऊंगा। सबसे पहले मेंबरशिप ऑफ द इंस्टीट्यूट, बहुत ही सिंपल चीज है, बहुत ही प्यारी सी चीज है। जिस दिन आप CA final exams clear कर लोगे, आपकी आर्टिकलशिप ट्रेनिंग आप कंप्लीट कर लोगे दोस्तों, फिर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। यस, ये ऑटोमेटिकली नहीं होता, आपको अप्लाई करना पड़ेगा इंस्टीट्यूट को फॉर्म नंबर 2 में, माननीय महोदय प्लीज मुझे आप इंस्टीट्यूट का मेंबर बना लीजिए और मुझे वो 2 गोल्डन लेटर्स दे दीजिए जिसके लिए मैं तड़प रहा हूँ, चार्टर्ड अकाउंटेंट, मेरे नाम के सामने सीए लगा दीजिए। ठीक है, तो जिस दिन आप इंस्टीट्यूट के मेंबर बनते हो, यू बिकम चार्टर्ड अकाउंटेंट। आइए दोस्तों, सी कैटेगरी कोई पूछने वाला, एक ओवरव्यू मारेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें वो लिख लेंगे और आगे बढ़ेंगे।
The council accepts the application for membership, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन भेजना पड़ेगा, ठीक है ठीक है, आप हो चुके हैं। We have shifted to different network, so it is absolutely fine. Now we are connected. Okay, now, now yes we are connected. तो सर्टिफिकेट मिलेगा, इसके अंदर बहुत ही सिंपल से डिटेल्स होते हैं, बहुत कॉमन सेंस भरे, कॉमन सेंस भरे आपके डिटेल्स रहेंगे। नाम, डेट ऑफ बर्थ, डोमिसाइल कहाँ के हो, profession address and so on, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और, अ, एडिशनल इंफॉर्मेशन भी अगर इंस्टीट्यूट चाहे तो और एडिशनल इंफॉर्मेशन और हो सकता है, ठीक है। अ, जैसे आपका ऑफिस, आपके ऑफिस के डिटेल्स और प्रोफेशनल एड्रेस, हो सकता है आपके साथ में कितने सीए काम करते हो, ऐसा जब चाहे तब ये रिक्वायरमेंट बढ़ा सकता है। जैसे मैंने बोला कि सी कैटेगरी है, आइए मेरे साथ साथ में इसको लिखते जाइए और कॉन्सेप्ट नंबर जरूर डालिएगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट नंबर जो है यही हमारी शान है, यही हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है जिसको लिखते जाइए। तो PE dot five eighty membership, membership of ICAI, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम लोग लिखेंगे, बहुत ही सिंपल सी बात। Person who cleared CA exams and completed articleship and other trainings has to apply, has to apply, उसको अप्लाई करना जरूरी है दोस्तों, अप्लाई फॉर मेंबरशिप। तो इस चीज को हम लोग हेडिंग भी दे देंगे, हर पॉइंट को दोस्तों हम लोग हेडिंग दे, देते हुए जाएँगे। जितना हम लोग हेडिंग देते हुए जाएँगे उतना बड़ा आसान जाएगा। तो यहाँ पे एप्लीकेशन, एप्लीकेशन अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसके बाद में सर्टिफिकेट ICAI will enter name in members register, in members register person, फिर वो बंदा will become chartered accountant, फिर वो एक प्यारा सा चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाएगा। He will be issued, he will be issued certificate on registration. Registration issue करे, रजिस्ट्रेशन, ठीक है। और अगर हम बात करें डिटेल्स की, बहुत ही सिंपल सिंपल से डिटेल्स इसके अंदर जनरली होते हैं, ठीक है। आपका पूरा नाम रहेगा, आपका एड्रेस रहेगा, ठीक है, आपके क्वालिफिकेशंस रहेंगे, फिर आपका सीओपी स्टेटस, कोई याद रखने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, आपका सीओपी स्टेटस क्या है वो इंफॉर्मेशन रहेगी, ठीक है। आपका प्रोफेशनल एड्रेस रहेगा, हो सकता है कि आपका फर्म नेम भी यहाँ पे दिया जाए, एंड एक्सेट्रा एंड सो ऑन। तो मुद्दे की बात सिंपल है, आपको अप्लाई करना पड़ेगा, एप्लीकेशन के बाद में सर्टिफिकेट आपको मिलेगा और रजिस्टर के अंदर ये डिटेल्स रहेंगे। बस ये तीन बातें। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये सी कैटेगरी है। सी कैटेगरी मतलब एक बार ओवरव्यू कर लिया, अच्छा ऐसे ऐसी बातें हैं और हम आगे बढ़ गए। कुछ सी कैटेगरी टॉपिक तो मैं आपको लिखवाऊंगा भी नहीं, ठीक है। लेकिन ये प्रोफेशनल एथिक्स ऐसा चैप्टर है जिसके अंदर आप मान के चलिए 99% चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम वो तो पूरे लिखने वाले हैं, क्योंकि पी चैप्टर जो मैंने बोला 20 मार्क्स से ज्यादा, 20 मार्क्स से ज्यादा आपको यहां से आने वाले, तो ये एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट बन जाता है। आइए फिर अब हमको पता चल गया कि सीए इंस्टीट्यूट का मेंबर कैसे बनते दोस्तों। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। Now let's go ahead.
जैसे आप लोगों ने बचपन में पढ़ा होगा, ऑडिटर बनना होता है तो उसके क्वालिफिकेशंस होते हैं कि भाई कुछ अच्छी बातें आपके अंदर होनी चाहिए और डिस्क्वालिफिकेशन होते हैं, कुछ बुरी बातें आपके अंदर नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस है। अगर आपको सीए इंस्टीट्यूट का मेंबर बनना है तो अच्छे लोगों ने ही मेंबर बनना चाहिए। इसको ध्यान में रखते हुए इन्होंने सेक्शन 8 बनाया है। इन्होंने सेक्शन 8 बनाया है disqualifications, disqualifications for chartered accountant, और जिसको हम लोग बोल सकते हैं डिसएबिलिटीज, ठीक है, डिस्क्वालिफिकेशंस भी बोल सकते हैं, डिसएबिलिटीज ऑफ मेंबर्स, मतलब कौन से लोग सीए इंस्टीट्यूट का मेंबर नहीं बन सकते। दोस्तों मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, ये सीए एक्ट दोस्तों 1949 का है, 1949 का है, बहुत पुराना एक्ट है, ठीक है। अ, बहुत जगह पे ड्राफ्टिंग पुअर है, क्लैरिटी नहीं है, एम्बिग्यूटी है। बहुत सारे क्लैरिफिकेशन इंस्टीट्यूट ने इतने सालों में 1949 से अभी तक, ठीक है, ऑलमोस्ट 75 इयर्स, इसके अंदर बहुत सारे, आ, बहुत सारे क्लैरिफिकेशंस इशू किए हुए हैं। तो मैं आपको इसलिए बोलूंगा कि इसको आप कंपनीज एक्ट या डीटी, आईडीटी जैसा मत पढ़िए, word to word cut to cut मत पढ़िए। यस दोस्तों, आप इसको प्रिंसिपल बेस्ड मानिए। ये एक प्रिंसिपल बेस्ड है क्योंकि इसकी ड्राफ्टिंग लूजली ड्राफ्टेड है, इट इज लूजली ड्राफ्टेड। और कॉमन सेंस है दोस्तों, जिस, जिस लॉ का सीधा इंपैक्ट पैसों पे पड़ता है, जैसे आपके टैक्स लॉज, वो बहुत ज्यादा केयरफुली ड्राफ्टेड होते हैं, लेटेस्ट होते हैं, बहुत सारे अमेंडमेंट्स होते हैं, ठीक है। फिर आपका कंपनीज एक्ट होता है, कंपनी का पूरा स्टेटस उसके ऊपर डिपेंड है, ये बहुत ज्यादा अच्छे से ड्राफ्टेड होते हैं, यहाँ पे हर शब्द का बहुत इंपॉर्टेंस है। लेकिन सीए एक्ट में मैं आपको बोलूंगा प्रिंसिपल क्या बोलता है, क्या बोलना चाहता है, क्यों बोलना चाहता है, ये प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। आइए दोस्तों, तो हम लोग देखते हैं सेक्शन 8 की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले जो बंदा बड़ा ही नहीं हुआ, जो बंदा बड़ा ही नहीं हुआ, a person must be at least 21 years old, 21 year to be registered, ठीक है। जो बंदा बड़ा ही नहीं हुआ वो इंस्टीट्यूट का मेंबर नहीं बन सकता, कम से कम उसका 21 इयर्स का एज होना चाहिए, ठीक है। फिर अब बड़े हो गए, बड़े हो गए लेकिन दिमागी हालत ठीक होनी चाहिए, कोई इसके ऊपर केस नहीं आएगा। सिंपल से डिस्क्वालिफिकेशंस क्या है, डिसेबिलिटीज क्या है, वो हमको बता देना है, ठीक है। फिर अगर किसी भी कोर्ट ने individual adjudged by competent court as being unsound mind, कोई भी कॉम्पिटेंट कोर्ट अगर बंदे को अनसाउंड माइंड का बोल देता है, वापस वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, वो इंस्टीट्यूट के मेंबर नहीं बन सकते।
ठीक है, देखो एक फ्लो है और जो मुझसे पहले पढ़ चुके और नहीं पढ़ चुके, मैं हर चीज को याद रखने का कोई ना कोई फ्लो आपको बताऊंगा और वो फ्लो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो वो फ्लो को आप पकड़ते जाइए, ठीक है। और मैं आपको बताऊंगा भी, लिखवाऊंगा भी। पहले बंदा बड़ा ही नहीं हुआ, डिस्क्वालीफाइड, बड़ा हो गया लेकिन दिमागी हालत ठीक नहीं है, डिस्क्वालीफाइड। बंदा इंसॉल्वेंट हो गया, बड़ा हुआ लेकिन ज्यादा ही होशियार हो गया, उसके liabilities are more than assets. अगर liabilities are more than asset तो बंदा क्या हो जाता है, इंसॉल्वेंट। इसके लिए सबसे पहले देखिए मैंने फॉर नॉलेज कुछ बात बोली है, वो हम लोग पढ़ते हैं। When person is not liable to pay, not able to, not able to pay his her liabilities, person can go to करते हैं तो बंदा कोर्ट के पास जा सकता है और ये प्रूव कर सकता है कि माननीय महोदय मेरे इतनी लाइबिलिटीज है और मेरे पास में बस इतने ही एसेट्स है, ठीक है, और जो कि बहुत कम है, मैं पे नहीं कर पाऊंगा। तो court, court will declare him as insolvent. Court उसको इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर देगा सामने कि भाई आप इनकी liabilities are more than the assets, तो वो इंसॉल्वेंट हो जाएगा। बहुत सिंपल सी बात है। फिर वो रिक्वेस्ट कर सकता है, वो रिक्वेस्ट कर सकता है कोर्ट को कि भाई प्लीज आप कंट्रोल लीजिए सभी एसेट का, sell them and pay creditors, और उसको डिस्चार्ज कर दे कि मेरे जितने भी एसेट्स हैं, मेरे जितने भी एसेट्स हैं, आप ये सारे के सारे जो एसेट्स हैं आप इसको बेच दीजिए ना, प्लीज आप इसको बेच दीजिए, प्लीज प्लीज आप इसको बेच दीजिए, ठीक है। Just a minute guys, please आप इसको बेच दीजिए, मेरे सभी लाइबिलिटीज को पे कर दीजिए, और उसके बाद में कुछ भी जब सब खत्म हो जाए, ठीक है, तो पूरी दुनिया को बता दीजिए कि अब इसके पास में कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है, बस इससे जितना वसूल कर सकते कर लिया है और मुझे बाकी लाइबिलिटी से डिस्चार्ज कर दीजिए, मुक्त कर दीजिए। तो कोर्ट पहले बंदे को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर करता है, फिर उसके रिक्वेस्ट पे उसको डिस्चार्ज करता है कि हाँ अब तेरे पास देने के लिए कुछ नहीं बचा, तू सब दे चुका है, ठीक है, अब कोई तेरे को तंग नहीं करेगा, तू डिस्चार्ज हो गया है तेरी सभी लाइबिलिटीज से। भाई अब धंधा नहीं चला तो क्या ब-, बंदे की जान ले लोगे? जो एसेट है वो ले लो ना यार, जितने एसेट है उतने ले लो, खत्म करो, फिर बंदे को छोड़ दो। अनिल अंबानी जी रहा है ना, अनिल अंबानी जी रहा है ना, और अच्छे से हंसे हंसते खेलते जी रहा है, बढ़िया ऐशो आराम के साथ जी रहा है, और कोई बुरी बात नहीं है। वसूली पूरी हो जानी चाहिए जितनी वसूली हो सकती है।
फिर वो बंदा डिस्चार्ज इंसॉल्वेंट कहलाता है। At the time of getting discharge court में गिव हिम सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट दे सकता है कि इंसॉल्वेंसी जो हुई उसकी खराब किस्मत, मिसफॉर्चून की वजह से हुई और कोई गलत काम, मिसकंडक्ट की वजह से नहीं हुआ। मतलब क्या सर कि भाई इसकी जो, अ, इंसॉल्वेंसी हुई, अब भाई अर्थक्वेक आ चुका था, अर्थक्वेक आ गया तो उसकी फैक्ट्री डैमेज हो गई, क्या कर लेगा बेचारा, एनिमी एक्शन में बॉम्ब गिर गया, क्या कर लेगा बेचारा, तो उसकी किस्मत खराब थी, मिसफॉर्चून एंड नॉट मिसकंडक्ट, तो उसको सर्टिफिकेट ऑफ मिसफॉर्चून मिल सकता है। ठीक है, अब इंस्टीट्यूट क्या बोलता है, जो बंदा डिस्चार्ज हो गया है और डिस्चार्ज के वक्त उसके पास में मिसफॉर्चून सर्टिफिकेट है, ऐसा बंदा अपनी मेंबरशिप, अपना मेंबरशिप कंटिन्यू कर सकता है। बाकी सब बंदे, जो बंदा इंसॉल्वेंट हो चुका है ही इज डिस्क्वालीफाइड, जो अभी अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट है, ठीक है, अभी तक डिस्चार्ज नहीं हुआ, प्रोसेस में है, ये भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। डिस्चार्ज हुआ लेकिन मिसफॉर्चून सर्टिफिकेट नहीं मिला, मतलब तेरी लापरवाही या फिर तेरे बुरे काम, फ्रॉड के वजह से तू इंसॉल्वेंट हुआ है, वो भी डिस्क्वालीफाइड है। बस वो बंदा जिसके पास में, ठीक है, ये मिसफॉर्चून सर्टिफिकेट है, डिस्चार्ज के वक्त मिसफॉर्चून सर्टिफिकेट है, बस वही क्वालिफाइड रहेगा। वही बात लिखिए दोस्तों, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट और discharge insolvent without certificate, without a certificate, undischarge हो तो डिस्क्वालीफाइड, तो डिस्क्वालीफाइड, अगर डिस्चार्ज हो तो disqualified, without court certificate, certificate नहीं मिसफॉर्चून तो डिस्क्वालीफाइड। फिर अगर किसी ने क्रिमिनल एक्टिविटी की है, ठीक है, क्रिमिनल एक्टिविटी, चार्टर्ड अकाउंट कोई दूध के धुले तो होते नहीं है, अब आप तो अब आपके प्रिंसिपल को जानते ही हो, आपके साथ ही कितने सारे क्राइम कर देते हैं, है ना। तो इंडिविजुअल्स कन्विक्टेड, जिनको भी कन्विक्शन हुआ है, convicted of an office an offence involving moral turpitude, बहुत ही कोई बुरा काम कर दिया, moral turpitude, moral value society के पूरे डिस्ट्रॉय कर दिए, ठीक है। देखो बहुत सिंपल सा है ये, मैं बोलूंगा कि बी कैटेगरी टॉपिक है, बी कैटेगरी टॉपिक है, आने के लिए एक आध बार आ जाएगा, ठीक है, आने के चांस कम है, एमसीक्यू, एमसीक्यू में टारगेट कर सकते हैं। अगर कोई बहुत बुरा काम कर दिया, मॉरल टर्पिट्यूड, मॉरल वैल्यूज, किसी का मर्डर कर दिया, हे भगवान, ठीक है, खून कर दिया, फिर, अ, टेररिज्म में सपोर्ट कर दिया, बहुत ही बुरी बात है, ड्रग्स का काम कर लिया, बहुत ही ज्यादा बुरी बात है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा बुरी बात है, ठीक है। टेक्निकल छोटे मोटे नहीं, बड़े बड़े, ठीक है, तो डिस्क्वालीफाइड अनलेस पार्डन्ड। अगर माफी मिल जाती है, लॉ के हिसाब से माफी मिल गई, कोई जो भी माफी देना चाहे, लॉ के हिसाब से अगर माफी मिल जाती है माफी मिल गई है तो बच जाएगा बंदा, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट रिमूव करता है। सेंट्रल गवर्नमेंट बोलता है जिसने जो भी किया देश के लिए किया, इसने देश के लिए किया, हम इसकी डिस्क्वालिफिकेशन को रिमूव करते तो फिर बंदा बच जाएगा। तो माफी आपको बचा सकती है लॉ के हिसाब से। जो भी विक्टिम है, विक्टिम, विक्टिम की फैमिली, वो आपको माफ कर सकते हैं लॉ के हिसाब से, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट आपको बचा सकता है। प्रोफेशनल मिसकंडक्ट, अगर आप आपके प्रोफेशनल एक्टिविटी के दौरान कुछ गलत काम करते हैं तो उसको मिसकंडक्ट, गलत काम को मिसकंडक्ट बोला जाता है। और मिसकंडक्ट किया और ऑर्डर पास हुआ आपके अंदर और ऑर्डर में लिखा हुआ है कि आपका नाम निकाल दिया जाए। Removal from the, from the institute due to professional other misconduct disqualifies a person for a specified period. Non disclosure, ठीक है। फिर यहाँ पे एक सिंपल सी बात बोलिए, जब आप डिस्क्वालीफाई होते खुद इंस्टीट्यूट को बता दिए माननीय महोदय मैं डिस्क्वालीफाई हो चुका हूं। Non disclosure of any disqualification considered professional misconduct and lead to removal from the register of members. आइए दोस्तों, बहुत सिंपल सा है, इसके बारे में लिखते हैं, लिखते लिखते प्यार हो जाए। हमारा यही मोटो है कि आप इसको लिखते जाइए, जितना आप इसको मेरे साथ में लिखते जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूं आपकी पढ़ाई यहां के यहां पूरी खत्म हो जाएगी। पीर आपको घर जाके पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आइए सेक्शन 8, डिस्क्वालिफिकेशंस, आप इसको डिस्क्वालिफिकेशंस बोलिए, disabilities for membership, for membership of ICAI। आइए तो यहां पर बहुत ही सिंपल सा, यहां पे अगर मैं शॉर्टकट बोलूं दोस्तों, shortcut in practical life chronological order, practical life में जो चीजें पहले होती है उसके सीक्वेंस में आपको याद रखना है, ठीक है। आइए सबसे पहले एज, कौन सा बंदा डिस्क्वालीफाई होगा? बहुत सिंपल सा, कौन सा बंदा डिस्क्वालीफाई होगा? Not attended age of 21 years, जो बंदा अभी तक 21 साल का नहीं हुआ, छोटा बच्चा है, छोटी बच्ची हो क्या, आ? छोटा बच्चा है, वो बंदा डिस्क्वालीफाइड है, वो बंदा चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बन सकता। बंदा बड़ा बन गया लेकिन unsound mind, unsound mind, court has declared person has unsound, unsound mind, बंदा बड़ा हो गया लेकिन दिमागी हालत खराब है, फिर डिस्क्वालीफाइड। ठीक है। इंसॉल्वेंसी के लेकर अगर मैं बात करूं तो बहुत सिंपल सी बात है, जो बंदा इंसॉल्वेंट हो जाता है, ठीक है, इंसॉल्वेंट हो गया है मतलब liabilities, liabilities are more than assets, वो बंदा, वो बंदा डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। ठीक है, वो कोर्ट के पास गया, अभी तक वो डिस्चार्ज नहीं हुआ, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट, वो बंदा भी डिस्क्वालीफाइड ही रहेगा दोस्तों, वो बंदा भी डिस्क्वालीफाइड रहेगा। ठीक है, अब जो डिस्चार्ज हो गया, discharge by court but not having certificate of misfortune, certificate of misfortune नहीं है, ठीक है, जस्ट मिनट गाइस, मिसफॉर्चून है, वो बंदा भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। बड़ा हो गया लेकिन ज्यादा ही होशियार है, डिस्क्वालीफाइड। या फिर क्रिमिनल एक्टिविटीज कर देता है, मतलब जो कन्विक्टेड फॉर क्राइम, मैं जितना लिख के दे रहा हूं उतना मच मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा आपको सोचने की जरूरत नहीं, याद रखने की जरूरत नहीं है। Crime involving moral turpitude, moral turpitude example के तौर पे मर्डर, ठीक है, ड्रग्स, टेररिज्म एक्सेट्रा, ऐसा कुछ काम कर लेता है तो बंदा डिस्क्वालीफाइड। लेकिन एक्सेप्शंस है, बच सकता है ऐसा बंदा। एक्सेप्शंस क्या है? दो एक्सेप्शंस है। पार्डन, अगर उसको माफी मिल जाए, माफी मिल जाए, जैसे भी माफी मिले, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लॉ के हिसाब से अगर उसको माफी मिल जाए, या फिर अगर पार्डन हो जाए तो चला जाएगा, या फिर disability removed by central government, by central government, तो फिर बच जाएगा बंदा। फिर अगर हम बात करते हैं क्रिमिनल एक्टिविटीज के बाद में प्रोफेशनल मिसकंडक्ट, फिर बंदे ने गलत काम कर दिया, ठीक है, convicted for doing wrong things. देखिए वर्ड टू वर्ड याद रखने के लिए मत जाइए, सबसे सुसाइडल होगा। अगर हमने अच्छी रीडिंग की है, अच्छे से लिखा है, तो अपने आप बड़े प्यारे प्यारे वोकैबुलरी आपके दिमाग में आएंगे, ठीक है। एग्जैक्ट याद करने भी नहीं जाना है और कुछ याद करने भी जाना है, बीच में का रास्ता सबसे बेस्ट रास्ता है दोस्तों, मुद्दे याद रखने मुझे सिर्फ। Convicted for doing wrong things and removal order was passed, तो उसका नाम निकाल दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी बात है, उसका नाम निकाल दिया जाएगा। फिर इसके बाद में एक सिंपल सी बात बोली है, हम यहाँ पे नोट में लिख देंगे।
CA has to himself inform ICAI about his disqualification. खुद बताना पड़ेगा डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में, अदरवाइज इट विल बी, अगर कहीं और से पता चला मतलब तुमने छुपाया, be treated as professional misconduct. ठीक है, फिर हम लोग ये ऑलरेडी जानते हैं, if insolvent go to court, court will declare it, court will sell assets, discharge liabilities, and declare person as discharged insolvent. Court may give insolvency, may give, sorry, misfortune certificate, may give misfortune certificate. ये नोट में हमको पता होना चाहिए। अगर हम लोग बात करते हैं अल्टीमेटली अमृत पॉइंट्स की, अमृत पॉइंट्स मतलब अल्टीमेटली हमको कौन सी चीज़ पे ध्यान रखना है। अमृत पॉइंट्स की अगर बात करें, बंदा बड़ा ही नहीं हुआ, डिस्क्वालीफाइड, बड़ा हो गया लेकिन ज़्यादा ही, लेकिन दिमाग से पैदल है, अनसाउंड माइंड। देखो फ्लो देखो कितना प्यारा है, ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। फिर बंदा बड़ा हो गया लेकिन ज़्यादा ही होशियार हो गया, इंसॉल्वेंट, ठीक है, या फिर ज़्यादा होशियार हो गया, प्रोफेशनल, उसके पहले क्रिमिनल एक्टिविटी कर ली, बहुत बुरी बात, या और एक बुरी बात प्रोफेशनल मिसकंडक्ट। टोटल पांच डिस्क्वालिफिकेशन आपके दिमाग में है। बंदा बड़ा ही नहीं हुआ, डिस्क्वालिफाइड। दिमागी हालत ठीक नहीं है, बड़ा हुआ लेकिन दिमाग नहीं है, डिस्क्वालिफाइड। ज्यादा दिमाग है जिसमें वो इंसॉल्वेंसी कर देता है, डिस्क्वालिफाइड। या क्रिमिनल एक्टिविटी कर लेता है, डिस्क्वालिफाइड। प्रोफेशनल मिसकंडक्ट कर लेता है, डिस्क्वालिफाइड। गलत काम अगर कर लेगा बंदा, ठीक है, तीन गलत काम दिए हुए आपके, तीन गलत काम दिए हैं आपके, तो डिस्क्वालिफाइड। ये अमृत पॉइंट्स, अमृत मतलब बड़ी प्यारी, जो एकदम जो फाइनल कंक्लूजन निकलता है उसको हम लोग अमृत पॉइंट्स बोलते हैं। तो ये अमृत पॉइंट्स है, ये बस आपके दिमाग में रहने चाहिए, ये आपके दिमाग में है, चीजें सेट है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सिंपल सी बात है, बहुत इनिशियल पोर्शन बहुत सिंपल सा है, बहुत आसान सा है, ठीक है। आगे और इंटरेस्ट बढ़ता जाएगा। तो पहले मेंबरशिप रिलेटेड बातें कर रहे हैं, हमने देख लिया मेंबर्स बनना है, बहुत सिंपल सिंपल सी तीन बातें हैं, ठीक है। आपको अप्लाई करना पड़ेगा, आपको सर्टिफिकेट मिलेगा और सर्टिफिकेट मिलने के बाद में आपके डिटेल्स को प्रिजर्व करके रखा जाएगा। और फिर हमने देखा कि पांच तरह के डिस्क्वालिफिकेशंस हैं। कमान गाइस, मेरे साथ साथ में लिखते जाइए, जितना आप प्यारा लिखते जाएंगे उतने दिमाग में आपकी क्लैरिटी आती जाएगी। तो आ, कुछ लोग जो सुबह, कुछ लोगों को सुबह उठने की आदत ही नहीं होगी, तो उनकी आंखें आज खुली नहीं रही होगी, कोई बात नहीं, एक दो दिन लगता है सेट होने में, और उसके बाद में आप सेट हो जाओगे। कुछ लोग रात को लेक्चर देख रहे होंगे, मैं तो नाइट पर्सन नहीं था, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि रात को लेक्चर्स ना देखें, दिन के समय में आप इसको देखें, सुबह सुबह देखें तो बहुत बढ़िया। बाकी श्रद्धा अनुसार हर बंदा अलग है, जिसको जो सूट करता है उसके हिसाब से चलना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ओके, नाउ आहो हो, टाइप्स ऑफ मेंबर्स। सर ऐसा तो कुछ हमको पता ही नहीं था। अरे दोस्तों, टाइप्स ऑफ मेंबरशिप, अब ये बी कैटेगरी था, ये भी मैं आपको बी कैटेगरी बताऊंगा, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे ही आप इंस्टीट्यूट के रजिस्टर में आपका नाम लिखा जाएगा, आप बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे आप दोस्तों? आप बन जाएंगे associate member of ICAI. Associate member of ICAI बन जाएंगे। पांच साल पूरे करिए और आप अप्लाई करिए, फिर आप बन जाएंगे फेलो मेंबर ऑफ आईसीएआई। तो बहुत सिंपल है, जूनियर लोग और सीनियर लोगों को डिस्टिंग्विश करने के लिए दो तरह की मेंबरशिप है, ठीक है। आइए, तो सेक्शन फाइव है, सेक्शन नंबर बहुत, ये सी एक्ट के कुछ ही सेक्शन है, सारे सेक्शन नहीं है, अपने आप आपको याद हो जाएगी, ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है।
तो आपका सेक्शन 5 है दोस्तों। और the chartered account Act stipulate the categorization of institute. Institute के मेंबर्स कैटेगरी बननी चाहिए, दो कैटेगरीज है। Associates, anyone registered as a member, जो भी रजिस्टर होता है एज अ मेंबर तो वो बाय डिफॉल्ट बन जाता है एसोसिएट, और अगर वो चाहे तो लेटर लिख सकता है A dot C dot E A अपने नेम नाम के आगे, ठीक है। तो जैसे CA Ravi Taori है उसके आगे आप लिख सकते हैं अगर आप एसोसिएट है तो। मैं <laughs> मैं फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट दोस्तों। Members can become fellow denoted by FCA by meeting certain criteria. अगर आपको एफसीए करना है तो आपको कुछ कंडीशंस फुलफिल करना पड़ेगा, आपको कुछ कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ेगा और आपको एप्लीकेशन विथ फीस देना पड़ेगा। इंस्टीट्यूट आपका नाम अप्रूव करके आपको फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट। अब क्या है, अगर कोई बंदा एसोसिएट मेंबर बनता है और उसके बाद कंटिन्यूअस प्रैक्टिस इन इंडिया करता है for 5 years, foreign practice will not be counted. अगर वो बंदा, ठीक है, कंटिन्यूअस 5 साल तक प्रैक्टिस करता है इंडिया के अंदर, वो होनहार बुद्धिमान शक्तिमान बन चुका है, उसके अंदर नॉलेज कूट कूट के भर चुके हैं हम दोस्तों, वो बंदा बन जाएगा, वो बंदा अप्लाई कर सकता है कि भाई प्लीज मुझे फेलो चार्टर्ड अकाउंट बना दीजिए, उसको फेलो चार्टर्ड अकाउंट बना देंगे। अगर कोई बंदा एसोसिएट मेंबर है, ठीक है, भले ही वो प्रैक्टिस में ना हो फॉर एटलीस्ट 5 इयर्स, वो भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसके पास में कुछ क्वालिफिकेशंस होने चाहिए as prescribed by council. Qualifications मतलब यहां पे उसका मतलब है कुछ कंडीशंस को फुलफिल करनी पड़ेगी, ठीक है, जो प्रूव करता हो कि उसका एक्सपीरियंस एंड नॉलेज उतना ही है जितना एक CA in practice for 5 years के पास होता है। बोलने का मतलब सिंपल ये है, जो बंदा प्रैक्टिस में है वो भी अप्लाई कर सकता है, जो बंदा प्रैक्टिस में नहीं है, जॉब भी है, वो भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है, लेकिन उसको प्रूव करना पड़ेगा। बहुत सिंपल सा है, यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। इंस्टीट्यूट ने बोला है अगर आप 5 साल या उससे ज़्यादा जॉब करते हो अकाउंट्स में, ऑडिट में, हमारे सब्जेक्ट्स अकाउंट्स में, ऑडिट में, फाइनेंस में, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, ठीक है, आ, आपके कॉस्ट सर्विसेज में, आईटी में, इन सब में अगर आप काम करते हो 5 साल या उससे ज़्यादा, तो वो जॉब कहीं पर भी हो सकता है, प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट, कहीं पर भी हो सकता है, तो आप भी अप्लाई कर सकते हो। तो ध्यान रखना दोस्तों, प्रैक्टिस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और जॉब वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। Both letters, both associate are entitled to use specific letters, specific letters after their names to indicate their membership status. आइए दोस्तों, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत ज्यादा आसान सी बात है, कुछ भी नया नहीं है दोस्तों इसके अंदर, कुछ भी बहुत ज्यादा डिफिकल्ट कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। आइए इसके बारे में लिखते हैं।
तो अभी से आपके दिलो दिमाग में सपने, ठीक है, अभी से आपके दिलो दिमाग में सपने आ रहे होंगे, एक दिन मैं ऐसा बनूँगा, वैसा बनूँगा, ठीक है, एक दिन मैं एसोसिएट मेंबर बनूँगा, एक दिन मैं फेलो मेंबर बनूँगा, एंड सो ऑन। दोस्तों टाइप्स ऑफ मेंबरशिप बहुत सिंपल सी बात बोली है, ठीक है। तो पहला पॉइंट, दो तरह के मेंबर्स रहेंगे, टू टाइप्स ऑफ मेंबर्स, आपके एसोसिएट मेंबर्स और फेलो मेंबर्स। अब एसोसिएट कब बनते हैं? CA becomes associate member as his name is included in membership register. वो एसोसिएट मेंबर बन जाएँगे। फिर हम बात करते हैं फेलो मेंबर की। CA can apply for fellow membership after fulfilling. देखिए, हम किसी भी चीज़ को, यानी खास करके पी चैप्टर में किसी चीज़ को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। एमसीक्यू के अंदर ये सारी चीज़ें आपके मॉड्यूल में दी हुई है, सारी चीज़ें आपके मॉड्यूल में दी है, तो कहीं से भी कुछ भी आ सकता है। मैंने आपको बोला है कि पी के अंदर हम बहुत डिटेल में हमको जाना पड़ेगा, उस पर कमांड रखनी पड़ेगी, कहीं पे भी कुछ भी पूछ सकते हैं। CA can apply for fellow membership after fulfilling certain conditions. ठीक है, क्या कंडीशंस है? बहुत सिंपल, जो प्रैक्टिस वाले हैं, CA is associate member for at least 5 years and या फिर प्लस साइन कंटिन्यूअसली, इसको हम प्रैक्टिस के साथ साथ में लेंगे, is associate member and continuously practicing for 5 years or more in India. बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फॉरेन प्रैक्टिस नॉट कवर्ड। जो लोग जॉब में हैं वो भी CA is associate member, और जैसा मैंने बोला, जैसा मैंने आपको बताया, जस्ट मिनट गाइस, आपको दिखने में लिखने में दिक्कत हो रही होगी, चिंता ना करें। CA is associate member, जैसा मैं बता रहा हूँ सिंपल लैंग्वेज में वैसे चलिए, ठीक है। Plus having job experience, having job experience of 5 years or more, which proves that he has experience and knowledge like member in practice for 5 years. तो जॉब वाला भी अप्लाई कर सकता है। देखो, कॉमन सेंस वाली बात है। अब आपको पता होना चाहिए कि दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। प्रैक्टिस वाला सीधा 5 साल की प्रैक्टिस हुई अप्लाई कर दीजिए। जॉब वाले को बताना पड़ेगा, प्रूफ करना पड़ेगा कि मैंने 5 साल तक जॉब किया और मेरा नॉलेज एक्सपीरियंस वैसा ही है जैसा एक, अ, प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट का होता है, तो वो भी अप्लाई कर सकता है। ठीक है। फिर आखिरी चीज, रिक्वायर्ड एप्लीकेशन रिक्वायर्ड ऑटोमेटिकली नहीं बनते आपको टू बिकम एफसीए, और एप्लीकेशन और लेटर्स की अगर मैं बात करूं, they can put A dot C dot A और F dot C dot A after their name. तो बहुत सिंपल से आपको अगर मैं अमृत पॉइंट्स बोलूं तो आपको पता होने चाहिए। टू टाइप्स ऑफ मेंबरशिप की आप बात करें, दो तरह की मेंबरशिप है। फिर आप बात करें एसोसिएट मेंबरशिप की, एसोसिएट की बात करें, आप फेलो की बात करें, पहले आप ठीक है कौन लोग फेलो बन सकते हैं उसके बारे में आप बात करें, और फिर सिंपल एप्लीकेशन, एप्लीकेशन और लेटर्स की बात करें। लेटर्स यूज करना आपके पास में, अ, लेटर्स यूज करना आपके पास में दोस्तों, अ, सिंपल सा, अ, ऑप्शन है, आप चाहे तो यूज करें चाहे तो ना यूज करें। पुराने ज़माने में कोई लोग बहुत फैड हुआ करता है लिखने का, अब मैं देखता हूँ जनरली कि इतना कोई किसी को फैड नहीं लिखने का, ए सी ए, एफ सी ए, श्रद्धा अनुसार आप लिख सकते हो, लेकिन उसका इंपॉर्टेंस बहुत है।
अगर आपको खुद को रजिस्टर करवाना है, जैसे सीएजी, अलग-अलग पैनल्स होते हैं, सीएजी का पैनल, सेबी का पैनल, अलग-अलग पैनल्स में कितने फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है एज अ पार्टनर या एज अ एम्प्लॉय, उससे आपके पॉइंट्स बढ़ते हैं, आपको इंपॉर्टेंस मिलता है और आपको काम ज्यादा मिलता है दोस्तों। तो बहुत सिंपल सिंपल सी चीजें देख रहे हैं हम लोग, एक वार्म अप चल रहा है हमारा, ठीक है, एक वार्म अप चल रहा है, we are doing a warm up guys, और वार्म अप कर करके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। पहले हमने देखा कि मेंबर कैसे बनते हैं, लेकिन कुछ लोग मेंबर नहीं बन पाएंगे, डिस्क्वालिफिकेशंस देखे। और अगर आप मेंबर बनते हैं तो दो तरह के मेंबर्स हैं, एसोसिएट मेंबर और प्रैक्टिस वाले लोग पाँच साल के बाद अप्लाई कर सकते हैं, और जॉब वाले लोग भी पाँच साल के बाद में अप्लाई कर सकते हैं, दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नाउ आइए दोस्तों, रिमूवल, रिमूवल है क्या? तो पहले कुछ अगर आप देखेंगे, पहले कुछ पोर्शन पूरा मेंबरशिप के बारे में बात कर रहे हैं, मेंबरशिप से रिलेटेड बात कर रहे हैं, जिस चीज के लिए आप इतनी जद्दोजहद कर रहे हैं, जिस चीज के लिए आप मरे जा रहे हैं दोस्तों, सीए बनने के लिए उस मेंबरशिप की बात हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। आइए, removal of name from the register, क्या एक मेंबर बनने के बाद में नाम निकाल सकता है? बिल्कुल निकाला सकता है, इसलिए सावधान होशियार रहिए, आपका नाम निकाला जा सकता है, ठीक है। इन सीक्वेंस ऑफ सीवियरिटी, अगर सबसे बहुत ही बुरा हो गया, डिसीज, डेथ हो जाती है, ठीक है, council can remove member from if member is deceased, deceased मतलब डेथ, डेथ पे बंदे का रिमूव हो जाएगा। उससे थोड़ा कम सीवियर है डिस्क्वालिफिकेशन, अगर बंदा सेक्शन एट में डिस्क्वालीफाई होता है सब्जेक्ट टू एनी डिसेबिलिटीज, तो फिर बंदा डिस्क्वालीफाई, फिर डिस्क्वालीफाई है तो उसका नाम रिमूव कर दिया जाएगा। उससे थोड़ा कम नॉन पेमेंट ऑफ फीस, हर चार्टर्ड अकाउंटेंट को हर साल मेंबरशिप फीस देनी पड़ती है। अगर मेंबरशिप फीस नहीं दी, टाइम पे मेंबरशिप फीस नहीं दी तो रिमूव किया जाएगा, आ, नाम निकाल दिया जाएगा। मैं आपको बता दूं, इंस्टीट्यूट हर फाइनेंशियल ईयर के लिए आपसे मेंबरशिप लेता है, और मेंबरशिप फीस जैसे फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल अगर ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स है तो आपको मेंबरशिप फीस भरनी पड़ती है उस फाइनेंशियल ईयर की बीच में थर्टीएथ सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक, पच्चीस छब्बीस अगर फाइनेंशियल ईयर है, तीस सितंबर दो हज़ार पच्चीस तक पहले छह महीने में आपको मेंबरशिप फीस भर देनी पड़ती है, नहीं तो आपका नाम निकाल दिया जाएगा। उससे कम सीवियर कोई बंदा रिक्वेस्ट करता है, क्या ऐसे भी कोई बंदे होते हैं? बहुत कम होते हैं लेकिन होते हैं दोस्तों। मिस्टर हरीश साल्वे, मिस्टर हरीश साल्वे की अगर हम बात करते हैं, he is a very renowned lawyer, लेकिन लॉयर बनने से पहले वो चार्टर्ड अकाउंट बने। इतने होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान थे, वो पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट बने, लेकिन उन्होंने अपनी मेंबरशिप, उन्होंने अपने मेंबरशिप को सरेंडर कर दिया रिक्वेस्ट करके कि प्लीज़ मेरा नाम निकाल दीजिए, क्योंकि उनकी पूरी फैमिली बरसों से लॉ प्रैक्टिस में थी और उनको भी रिक्वेस्ट किया गया आप लॉ प्रैक्टिस में आइए, वो लॉ प्रैक्टिस में आगे बढ़े और आज एक बहुत बड़ा नाम है, not just in India but across the world, mister Harish Salve. ठीक है, बड़े बड़े केसेस इन्होंने जीते हुए हैं, तीन सौ तीन सौ करोड़ की फीस इनको मिली है एक एक असाइनमेंट की दोस्तों। ठीक है, तो इनकी कहानियां किससे बहुत ज्यादा है, तो ये भी ठीक है, इन्होंने अपना सरेंडर किया था, फिर उसके बाद में लॉ के प्रैक्टिस में आगे बढ़े। ठीक है, क्या नाम वापस मिल सकता है दोस्तों? बिल्कुल मिल सकता है। ठीक है, If member's name was removed due to non-payment of fees, it can be re-entered upon receipt of application, payment of arrears, additional fee determined by the council. मैं अभी सिर्फ आपको इतना बता दूं कि कोई भी ये सब होने के बाद में, आ, आ, होने के बाद में जो आप बिल्कुल अगर आपको रिस्टोर करना है तो रिस्टोरेशन पॉसिबल है, उसके बारे में हम लोग और डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अगर मैं बोलूँ इंपॉर्टेंस वाइज, इंपॉर्टेंस वाइज तो इसको मैं बी कैटेगरी दूंगा। सर आप क्या बी कैटेगरी बी कैटेगरी कर रहे हैं, ए कैटेगरी कब आएगा सर? आएगा बेटा आएगा, काहे चिंता कर रहे हो बेटा, ए कैटेगरी भी आएगा, डोंट वरी अबाउट इट. ठीक है, लेकिन इन सबसे हमको गुजरना है तभी ए कैटेगरी आएगा। आइए दोस्तों, पी डॉट सिक्स फोर्टी की अगर मैं बात करूं, removal of name from register, removal of name from register की अगर मैं बात करता हूं, वापस अगर मैं बात करूं शॉर्टकट, मैं आपको फिर बता रहा हूं, जो मैं आपको बताऊं, जैसा मैं आपको लिखवाऊं, बिंदास पूरा विश्वास करके उतनी चीज समझे, उतनी चीज को याद रखे, वैसे आगे बढ़े। ठीक है दोस्तों, बच्चों ने एटीज में स्कोर किया है, नाइन्टीज में स्कोर किया है, बस मैं जो आपको रास्ता दिखा रहा हूं उस पर आप चलते जाइए, बहुत कंफर्टेबली पूरा सब्जेक्ट हो जाएगा, सब आपके दिमाग में फिट हो जाएगा, प्यारे क्वेश्चंस आप कर पाओगे, अच्छे से उसको लिख पाओगे। मेरे साथ में लिखिए, मैं डेली मेरे साथ में क्लास में लिखिए, और मैं आपको बताऊं ये लिखना आपकी इतनी बड़ी जीत है जो आप समझ भी नहीं पाएंगे। अगर मैंने आपको लिखवा दिया पूरा कोर्स तो आप समझिए कितना प्यारा इफेक्ट होगा। तो लिखते जाइए मेरे साथ में, और डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको दूंगा, वो भी करते जाइए। आइए, सीवियरिटी अगर मैं बात करूं तो बहुत ही सिंपल सी बात, सबसे पहला पॉइंट है डेथ। डेथ होती है, name will be removed. Death से थोड़ा कम डिस्क्वालिफिकेशन होता है अंडर, अभी हम पढ़कर आए under section 8, under section 8 of of CA Act. तो वापस 1949, तो वापस बंदा, अ, उसका नाम रिमूव कर दिया जाएगा। Non payment of fees, fees is for every financial year, last date of payment 30th September of that financial year. नहीं पे करते हो फिर आपका नाम निकाल दिया जाएगा दोस्तों। फिर request of removal, so on request, कितना बड़ा आदमी होगा वो, सीए बनने के बाद बोलता है मेरे को निकाल दो, ठीक है। नेम कैन बी, चार सिंपल सिंपल बातें हैं इसमें, नोट बहुत ही सिंपल सा, name can be restored in members register, जो रूट कॉज है, जो भी रूट कॉज था, रूट कॉज इज रिमूव्ड। अभी इतना लिख लीजिए, रिस्टोरेशन के बाद में हम लोग रिस्टोरेशन के बारे में हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों साथ-साथ में आप, अ, कौन सी कैटेगरी है वो ज़रूर ज़रूर लिखते जाइए, ज़रूर ज़रूर आप, अ, आपके नोट्स में लिखा होना चाहिए कौन सी कैटेगरी है, ठीक है।
ताकि हम उतना इंपॉर्टेंस दें, उतने डेप्थ में जाए। आइए, क्या नाम रिस्टोर कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। रिस्टोरेशन, ये भी बी कैटेगरी है दोस्तों, बिल्कुल नाम को रिस्टोर किया सकता है। Application according to the Chartered Account Act 1949, the Chartered Account Regulation, member whose name are removed can apply for restoration, otherwise eligible. अगर जो रूट कॉज है रिमूवल का वो दूर हो चुका है, एलिजिबल बन चुके बंदे बिल्कुल अप्लाई कर सकते, अगर एलिजिबल बन चुके हैं। लेकिन fees, the member must submit appropriate form, एक अप्रोप्रिएट फॉर्म में जाना पड़ेगा, and pay the arrears, arrears of annual membership fees, फिर से एंट्रेंस फीस देनी पड़ेगी, कोई एडिशनल फीस है वो भी देना पड़ेगा, पैसा पूरा देना पड़ेगा इंस्टीट्यूट को, पैसा, एप्लीकेशन में पैसा पूरा देना चाहिए। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, सेम ईयर रिस्टोरेशन, ये मैं पूरा ड्रॉ करके बताऊंगा आपको। If the application fee are submitted within the same year, in the same year of removal, the restoration will be effective, will be effective from the date of removal. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। If removal is for non payment of fees, ठीक है, क्या लिखा हुआ है दोस्तों मैं देख बताऊंगा आपको। डिसिप्लिनरी रिस्टोरेशन, आपका नाम निकाला गया था क्योंकि आपने कुछ गलत काम किया था, कुछ गलत काम किया था आपने, तो इसलिए, तो if name was removed under orders by BOD, ये सब अथॉरिटीज है, इसके बारे में आगे पढ़ेंगे। BOD, disciplinary committee, appellate authority और high court, the restoration will be as per the orders. Orders में जब बोला है उसके हिसाब से रहेगा। In all other cases the restoration will be effective, effective from the date of application and fees submission के हिसाब से। देखो बहुत प्यारा फ्लो दिया है, लेकिन मैं आपको इससे भी ज्यादा प्यारा फ्लो आपके हैंड रिटन नोट्स में करवाते जाने वाला हूं, तो मेरे साथ में लिखते जाना, यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आइए, ये मैं थोड़ा हल्का सा ज्यादा इंपॉर्टेंट मानूंगा बाकी इसमें से। अब इसमें हम B one B two category ऐसा ना करें, B one B two category की ये बी वन है बी टू है, इतना करने की हमको जरूरत नहीं है दोस्तों। रिस्टोरेशन ऑफ मेंबरशिप, ठीक है, मेरा मन कह रहा है इसको ए कैटेगरी कर दे, लेकिन इसको बी ही किया है मैंने, ठीक है, बी कैटेगरी रखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि क्या ए लिमिटेड चीजों को रखे तो ये अच्छा रहेगा। तो रिस्टोरेशन के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत ही सिंपल सी बात है, ठीक है। तो रिस्टोरेशन पहली बात है एप्लीकेशन, उसके भी पहले एलिजिबल कब होते हैं? If root cause of removal is resolved and eligibility is achieved, person can again become member. तो बंदा फिर से मेंबर बन सकता है। एलिजिबल होना चाहिए बंदा पहले। Application and fees has to apply. Automatic नहीं होती कोई चीज। मेंबरशिप चाहिए, इतनी छोटी चीज तो कर लो भाई, अप्लाई तो कर लो। Has to apply, has to apply for membership, pay, pay करना पड़ेगा आपको। अगर कुछ अरियर्स है, अरियर्स ऑफ फीस, कुछ पुराना अरियर्स है वो पे करना पड़ेगा, एंट्रेंस फीस पे करना पड़ेगा, कोई एडिशनल फीस अगर उन्होंने मांगी है तो वो एडिशनल फीस भी आपको पे करना, कॉमन सेंस है यार, सभी तरह के फीस पे करना पड़ेगा। पुराने अरियर्स, फिर नाम रजिस्टर करने के लिए एंट्रेंस फीस, और उसके बाद में एडिशनल फीस, अगर एडिशनल फीस कुछ है तो वो एडिशनल फीस भी आपको पे करनी पड़ेगी, ठीक है। फिर आपका आता है डेट ऑफ रिस्टोरेशन। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, डेट ऑफ रिस्टोरेशन, ठीक है। अगर non payment of fees reason था, वाज रीजन, ठीक है, तो इस केस में If fees is paid before end of financial year, then membership will be restored from the same date on which it was cancelled. So there is no break in continuity. कोई ब्रेक नहीं होगा कंटिन्यूटी में। इसका मतलब क्या है वो मैं आपको बताता हूं। इसका मतलब ये है कि अगर, अगर हम बात करते हैं, ठीक है, that this is first April 2025, this is 31st March 26, this is 30th September 25, ठीक है, ये आपका लास्ट डेट ऑफ पेमेंट, नहीं पे करोगे name will be removed, institute आपका नाम निकाल देगी। अब बहुत इंपॉर्टेंट है ये पीरियड, इसमें if fees is paid before end of financial year, 31st March 26 के पहले, ठीक है, तो जब भी restoration from date of removal, आपका रिस्टोरेशन है from the date of removal, ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। Restoration from the date of removal, अगर सपोजिटली आपका नाम सीए का नाम, ठीक है, अगर रिमूव होता से थर्टीएथ सितंबर को फीस पे नहीं की एंड फिफ्टींथ अक्टूबर 25 ये रिमूव होता तो बराबर फिफ्टींथ अक्टूबर से ही हो जाएगा। लेकिन अगर थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद पे करोगे तो फिर ऐसा नहीं हो पाएगा। इसलिए डेट ऑफ रिस्टोरेशन में नॉन पेमेंट ऑफ फीस, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी जिसका आपको ख्याल रखना है। फिर अगर हम बात करते हैं अगर मिसकंडक्ट का ऑर्डर पास हुआ था, date of restoration will be as per order. जब भी ऑर्डर बोलेगा तभी रिस्टोरेशन हो सकता है। बाकी in other cases it will be date of application and payment of fees. बहुत सिंपल। तो आप देखोगे तो हमने बस तीन अमृत पॉइंट्स की बात की, हमने तीन अमृत पॉइंट्स की बात की। क्या थे तीन अमृत पॉइंट्स? सिंपल से, अगर आपको, आप एलिजिबल हो जाने चाहिए, जो रूट कॉज थे वो खत्म हो जाने चाहिए, यू शुड बिकम एलिजिबल। आपको अगर आप रिस्टोरेशन चाहते हैं, एप्लीकेशन प्लस फीस आपको देनी पड़ेगी। फिर हमने बात की डेट ऑफ रिस्टोरेशन की। इसमें तीन चीजें आती हैं, एक है फीस वाला मामला, एक है ऑर्डर पास हुआ वाला मामला, और बाकी है अदर केसेस। आपको एमसीक्यू आ सकता है डेट के ऊपर, वेरी इंपॉर्टेंट डेट के ऊपर, फीस के ऊपर एमसीक्यू आ सकता है, आपके, अ, ऑर्डर के ऊपर एमसीक्यू आ सकता है, अदर केसेस के ऊपर एमसीक्यू आ सकता है दोस्तों। Guys I hope you are enjoying. ये आपकी मेंबरशिप है, सीए एक्ट के बड़े प्यारे प्यारे डिटेल्स है, जिस चीज को आप चाहते हैं दोस्तों उसके बारे में बातें लिखी हुई है, ठीक है। हम लोग डेफिनेटली एक ब्रेक लेंगे, don't worry, we will be taking a break. एक और चीज देख लेते हैं, उसके बाद में हम लोग, आ, ब्रेक ले लेंगे दोस्तों, या फिर चलिए अभी ब्रेक लेते हैं। Let's take a break guys. Break ज्यादा लंबा नहीं लेंगे। ब्रेक ऑफ कितना ब्रेक लिया जाए? सो ब्रेक ऑफ कितना ब्रेक? दस मिनट का ब्रेक लेंगे हम लोग। So will start at eight fifty two. Eight fifty two वापस स्टार्ट करेंगे दोस्तों, और बहुत प्यारे प्यारी सी बातें चल रही है। इसके बाद में मेंबरशिप के बाद अब हम लोग सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, अगली चीज जो बड़ी प्यारी देखने वाले मेंबरशिप की पूरी। Okay guys, so we are back, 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 back. We are back, we are back, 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 back. पहला दिन हमारा चल रहा है और पहले दिन सुबह सुबह हम प्यारी प्यारी क्लास ले रहे हैं। कुछ लोगों को आदत होगी सुबह उठने की, कुछ लोगों की नहीं होगी, कोई चिंता की बात नहीं है, आदत हो जाएगी दोस्तों। और इसी बहाने दिन की शुरुआत हो जाए, एक लेक्चर हो जाए, पढ़ाई हमने की ये फील आ जाए, मुझे लगता है बड़ा ही प्यारा फील है। मुझे तो सुबह सुबह बैच भी बहुत बढ़िया लगता है, क्योंकि मैं सुबह सुबह बढ़िया जल्दी उठ जाता हूँ। वाह, तीन घंटे की प्यारी क्लास हो गई, क्या शुरुआत है दिन का। That is the best start of my day. और उसके बाद फिर मैं शांति से और बहुत सारे काम कर सकता हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ऐसे ही, और जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं वो अपना दिन, वो अपनी दोपहर, वो अपनी शाम, वो अपनी रात, जैसे भी जहां पर भी इसको देखना चाहें बिल्कुल देख सकते हैं। आइए नाउ, बहुत सिंपल सी बात, अभी हमने मेंबरशिप के बारे में सब देख लिया दोस्तों। मेंबर कैसे बनना है, कितने तरह के मेंबर्स होते हैं, मेंबरशिप के डिस्क्वालिफिकेशंस होते हैं, मेंबरशिप से बाहर निकाला जाता है और मेंबरशिप में वापस आया जाता है, पूरा मेंबरशिप के बारे में, ठीक है। अब पेनाल्टी की हम लोग बात कर रहे हैं, पेनाल्टी की हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों। Misrepresentation. Section 24 of the Chartered Account Act states that person who is not a member of the institute, जो कि एक मेंबर नहीं है, not member of ICAI, but claim करता है to be one और use the designation, claim करता है, दूसरों को बोलता है या फिर डेजिग्नेशन यूज करता है। डेजिग्नेशन वो चीज होती है जो बताता है बंदे का प्रोफेशन क्या है, तो ये एक ऑफेंस माना जाएगा।
ये एक गलत काम माना जाएगा दोस्तों, ठीक है। ऐसा बोला जाता है कि इंडिया में अराउंड 30,000 फेक चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं। क्या है कि काफी सारा नॉलेज आ जाता है, जीएसटी रिटर्न्स का नॉलेज आता है, इनकम टैक्स रिटर्न का नॉलेज आता है, लोगों के लिए काम करना शुरू कर देते हैं और ऐसा बता दें कि खुद चार्टर्ड अकाउंटेंट है, तो फेक चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का प्रॉब्लम है दोस्तों। और यानी लोग बिना सीए किए भी कमा रहे हैं, मतलब अच्छी बात है कि सीए के पहले भी कमा रहे हैं और सीए के बाद में भी कमा रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन ऐसे खुद को सीए बोलना गलत होगा सेक्शन 24 की वजह से। फिर इसमें और एक बात बोला है, देखो अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आपको इंस्टीट्यूट से सीओपी लेना पड़ता है। Without certificate of practice, without COP claim करता है टू बी प्रैक्टिस, बोलता है कि प्रैक्टिस में है और प्रैक्टिस एज चार्टर्ड अकाउंटेंट, ठीक है। तो फिर वापस क्या होगी सजा? पहला कन्विक्शन अगर पहली बार है फाइन लगेगा नॉट एक्सटेंड 1000। ये फाइन देखकर मुझे ऐसा लगता है कि आप एनकरेज कर रहे हो, आप एनकरेज कर रहे हो और आप बिना मेंबर बने, बिना मेंबर बने खुद को आप सीए बोल दीजिए, बिना सीओपी लिए आप बोल दीजिए आप प्रैक्टिसिंग हो, सिर्फ 1000 रुपए का फाइन है, ये भी कोई फाइन है दोस्तों? इसको हजम करना पड़ेगा हम लोगों को, क्योंकि ये 1949 की बात है दोस्तों, इट इज 1949। फिर इसके बाद subsequent conviction, subsequent conviction, any subsequent conviction could lead up to fine up to fine up to 5000 और 5000 अगर वापस करते हो एक बार, imprisonment up to 6 month और बोथ, ये इंपॉर्टेंट है, इससे लोग थोड़ा डर सकते हैं। केस लॉ है, मैं आपको बता दूं कि कोई आपको केस लॉ याद रखने की जरूरत नहीं है और उसको मेंशन करने की जरूरत नहीं है, मॉड्यूल में दिया है इसलिए हम लोगों ने भी लिया है, क्योंकि मॉड्यूल का कोना कोना हमको कवर करना है, ठीक है। अक्यूज्ड ने, अक्यूज्ड गिल्टी, उसने गलत काम किया, सेक्शन 24 के अंदर उनको पनिश किया गया अब 949, और इसके अलावा सेक्शन 465 फॉल्स डॉक्यूमेंट इंडियन पेनल कोड। तो साहबजादे को दोनों में आपने ऐसा बोला कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो जबकि आप नहीं थे, आप सीओपी होल्डर जबकि आप नहीं थे, तो आपको सेक्शन 24 में पनिशमेंट मिली, और आप फ्रॉड कर रहे हो लोगों के साथ में, लो आप मिसरिप्रेजेंट कर रहे हो, तो इंडियन पेनल कोड के अंदर भी मिस्टर प्रेम बत्रा इनको फाइन किया गया था, दोनों के अंदर हाईकोर्ट ने इनको फाइन किया था, बहुत पुरानी बात है, ठीक है, और इनको 3 महीने की सजा भी हुई थी। तो क्या पूरा ऐसा याद रखने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, इसको याद रखने की आपको जरूरत नहीं है। ये फिर बी कैटेगरी मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। आइए दोस्तों, जस्ट अ मिनट गाइस, मुझे आप एक सेकंड देंगे? जरूर देंगे, आपको देना पड़ेगा एक सेकंड। ओके ओके, आइए दोस्तों, वी आर बैक। आइए, तो अगर हम लोग बात करते हैं पी डॉट सिक्स एटी की, हमारा कॉन्सेप्ट है पेनाल्टी अंडर सेक्शन 24। जितने सेक्शंस है, जैसे मॉड्यूल ने बोला है, मेंबरशिप से रिलेटेड सारी बात कर लेंगे पहले, फिर सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, ठीक है। जितने जितने सेक्शंस है, हल्के फुल्के सेक्शन है, बड़े आसानी से याद हो जाएंगे, चिंता करने की आपको बात नहीं है। बहुत सिंपल केसेस आएंगे इसके ऊपर, कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड केस आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। अभी तक हम लोग इंपॉर्टेंट चीज पे आने के हैं। जो मैंने आपको कहा था पार्ट 1 2 3 है, पार्ट 1 इज लेस इंपॉर्टेंट, पार्ट 2 थोड़ा इंपॉर्टेंट, पार्ट 3 जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम थोड़ा वार्म अप कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट चीजों पे जाने से पहले थोड़ा सा वार्म अप कर लेना चाहिए, फिर ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजों पे जाना चाहिए दोस्तों। आइए, तो ये फिर से एक बी कैटेगरी टॉपिक है, ये एक बी कैटेगरी टॉपिक है और ये क्या बोलता है वो हम लोग देखते हैं। बहुत ही सिंपल सी बात बोलता है। क्या सिंपल सी बात बोलता है? सबसे पहले ये बात करता है ऑफेंस की। क्या offence? What offence? Person will be conducting offence, मतलब कोई बुरा काम, गलत काम, if if not CA but representing, खुद को रिप्रेजेंट कर रहा है, और यूजिंग डेजिग्नेशन, बट रिप्रेजेंटिंग और यूजिंग डेजिग्नेशन चार्टर्ड अकाउंटेंट, ठीक है। या फिर दूसरा, नॉट हैविंग सीओपी, सीओपी मतलब certificate of practice, but representing और प्रैक्टिसिंग एज सीए। आप चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं हो, कोई बंदा सीए नहीं है लेकिन खुद को सीए बताता है या डेजिग्नेट कर देता है, सीओपी होल्डर नहीं है लेकिन ऐसा बात है कि मैं सीओपी होल्डर है या प्रैक्टिस कर रहा है, तो इसको एक ऑफेंस माना जाएगा, ऑफेंस माना जाएगा। और पनिशमेंट क्या मिलेगी, ऐसा गलत काम करने पे पनिशमेंट क्या मिलेगी? बहुत सिंपल सी पनिशमेंट मिलेगी। अगर फर्स्ट कन्विक्शन है तो बहुत सस्ते में निपट जाओगे, फाइन अप टू 1000, बस 1000 रुपए, जो कि एक एनकरेजमेंट है। और अगर सेकंड कन्विक्शन है या फिर सबसीक्वेंट आप बोल दीजिए, ज्यादा बेहतर वर्ड है। देखिए हम हमारी लैंग्वेज को इंप्रूव करते जाएँगे और अगर हम प्यारी से लिख रहे हैं तो डेफिनेटली बहुत इंप्रूव करेंगे हम लोग। तो यहां पर दोस्तों फाइन अप टू 5000 या फिर इम्प्रिजनमेंट। देखिए language over period of time, पहले कॉन्सेप्ट आता है फिर लैंग्वेज आती है और अपने आप इंप्रूव होती है। रट्टा मत मारिए, फंस जाओगे, मर जाओगे, रट रट के बहुत टाइम चला जाएगा, ठीक है, याद नहीं होगा, बहुत टाइम लग जाएगा, याद होगा तो 2 दिन में भूल जाओगे, रिवीजन करने में तकलीफ जाएगी, कॉन्फिडेंस खराब हो जाएगा। जितना मैं बता रहा हूं उतना आप याद रखिए, खुश रहेंगे। इम्प्रिजनमेंट अप टू 6 मंथ्स या फिर बोथ। और एक सिंपल सा केस स्टडी था, याद रहे तो लिख दीजिए, नहीं तो रहने दीजिए।
प्रेम बत्रा, ठीक है, इनको, इनको गिल्टी माना गया अंडर सेक्शन 24 ऑफ सीए एक्ट और अंडर सेक्शन 465। सर अब तो दूसरा लॉ आ गया, हमारे जो मॉड्यूल में है वही हमारे लिए भगवान है, उसी पे हमको चलना है। मॉड्यूल हमारा भगवान है, ठीक है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। इंडियन पेनल कोड, क्या पनिशमेंट मिली थी? एकदम सिंपल सी पनिशमेंट थी, इनको फाइन भी लगा, आ, फाइन और उसके बाद में 3 महीने फाइन लगा, जो पे नहीं किया, इम्प्रिजनमेंट फॉर 3 मंथ्स, 3 महीने के लिए उनको सजा भी हो गई। ठीक है भाई, अमृत पॉइंट बहुत सिंपल है। कब होता है ऑफेंस, क्या होता है पनिशमेंट, सिंपल सिंपल से 3 पॉइंट आपको पता होने चाहिए। कब होता है ऑफेंस, क्या होती है पनिशमेंट, क्या होती है पनिशमेंट, और एक सिंपल सी केस स्टडी। ठीक है, 465 ऑफ इंडियन पेनल कोड। आप जब भी इम-, ठीक है, मिसरिप्रेजेंट करते हो, फॉल्सिफाई करते हो चीजों को, तो आपको पनिशमेंट मिलती है 465 में। Now we are going to the पूरे पहले चैप्टर में अब सबसे इंपॉर्टेंट, अब मेंबरशिप से रिलेटेड सारी बातें हमारे दिमाग में एब्सोल्यूट क्लैरिटी आ चुकी है। And very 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 important आ चुका है पहला ए कैटेगरी टॉपिक, ए कैटेगरी की बात आ चुकी है दोस्तों। आइए, बहुत सिंपल सी बात यहां पर बोली हुई है। अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो पहले आपको सीओपी लेना पड़ेगा सीए इंस्टीट्यूट से, और फिर आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। सीओपी मस्ट है, उसके बिना आप प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे। आइए, अब practising chartered is a member of the institute holding COP. कौन होता है? तो जिसके पास में सीओपी होता है वो एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है।
Members deemed to be in practice, ये कॉन्सेप्ट आगे देखेंगे। कभी-कभी कुछ लोग सीओपी नहीं लेते, फिर भी उनको डीम कर दिया जाता है इन प्रैक्टिस, ठीक है। आ, हम लोग आगे ये कॉन्सेप्ट आने वाला है। बेसिकली कॉमन सेंस है, लोग सीओपी नहीं लेते लेकिन सीए रिलेटेड वर्क करते हैं। जो काम जनरली चार्टर्ड अकाउंट करता है वही काम वो लोग करते हैं, तो डीमिंग फिक्शन लग जाएगा दोस्तों, डीम कर दिया जाएगा कि आप प्रैक्टिस में हो। सीओपी मैंडेटरी है, नो मेंबर इज अलाउड, कोई भी बंदा अलाउड नहीं टू प्रैक्टिस इन इंडिया और एल्सवेयर, इंडिया हो या इंडिया के बाहर हो। सीए एक्ट सीए को लगता है, फिर बंदा इंडिया में हो या इंडिया के बाहर हो, CA act will be applicable to the person, ठीक है। सीए एक्ट एप्लीकेबल रहेगा दोस्तों हर जगह पे। एक बार आप सीए बन जाते हो तो आप इंडिया में रहो कि इंडिया के बाहर रहो, आपको सीए एक्ट लग जाएगा। Obtaining certificate of practice, the rules do not does not apply to those who are practicing as registered accountants. This rule does not apply to practicing as registered accountants. ये बहुत पुरानी बात है, आउटडेटेड है, हम बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। सीए एक्ट 1949 आने के पहले रजिस्टर्ड अकाउंटेंट का कॉन्सेप्ट हुआ करता था और वो लोग भी प्रैक्टिस कर सकते थे, थे। और होल्डर्स ऑफ रिस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट, ये बिल्कुल आउटडेटेड चीज है, बिल्कुल इस पे कोई एग्जाम में क्वेश्चन एक्सपेक्टेड नहीं है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। सीए एक्ट के पहले रजिस्टर्ड अकाउंटेंट्स और, uh, होल्डर्स ऑफ सर्टिफिकेट, uh, थे कुछ, ठीक है, उनको ये नहीं लगता, जाने दीजिए उनके बारे में। भाई 1949 के पहले क्या था उसका कोई रेलेवेंस और इंपॉर्टेंस आज नहीं है, ना एग्जाम ना प्रैक्टिकल लाइफ में रेलेवेंस है, ना आपके, अ, एग्जाम में इसका रेलेवेंस है। बस आप इतना जान लीजिए, इतना आप इस बात को समझ लीजिए कि सीए एक्ट के पहले भी कुछ लोग प्रैक्टिस करते थे और उनको रजिस्टर्ड अकाउंटेंट बोला जाता था, ठीक है, रजिस्टर्ड अकाउंटेंट या फिर, अ, पर्सन होल्डिंग रिस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट ऐसा बोला जाता था, और वो लोग भी प्रैक्टिस कर सकते, उसके अलग तौर तरीके थे, उनको ये रूल्स नहीं लगते थे, ठीक है, नो यूज। मेंबर जो प्रैक्टिस में नहीं है cannot accept engagements to render services typically provided by chartered accountant. जो मैं बोल रहा हूँ सीए रिलेटेड सर्विसेज आप नहीं दे सकते। Even if they possess necessary, भले उनके पास में नॉलेज हो, ज्ञान हो, ठीक है, फिर भी वो नहीं दे सकते।
Once person become member of the institute they are bound, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, they are bound by chartered accountants regulation. एक बार once a person becomes member of the institute, अब इसमें बहुत ही प्यारी सी कहानी है, वो प्यारी सी कहानी है वो हम लोग देखते हैं और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे दोस्तों। आइए, तो PE dot seven hundred significance of COP, that is section 6। ठीक है, इसमें एक छोटी सी कहानी पहले हम लोग देखते हैं। तो एक होनहार बुद्धिमान शक्तिमान, एक होनहार बुद्धिमान शक्तिमान लॉयर था, ठीक है। So there was a person जो कि लॉयर था, ठीक है, और वो, आ, टैक्स प्रैक्टिस करता था। बंदा पहले लॉयर बना, लॉयर बनने के बाद में टैक्स प्रैक्टिस करता, बढ़िया काम चल रहा था। आपको पता होगा लॉयर्स भी टैक्स की प्रैक्टिस करते हैं क्योंकि वो लॉ को समझते हैं, टैक्स को समझते हैं, टैक्स लॉस को समझते हैं। तो आ, वो डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में कंसल्टेंसी देता था, क्या करना चाहिए बताता था, रिटर्न विटर्न फाइलिंग वाइलिंग सब करता था। रिटर्न फाइल बिल्कुल कोई भी कर सकता है, लॉयर्स भी मदद कर सकते हैं, उसके लिए कोई स्पेशल क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं होती दोस्तों। तो सब बढ़िया कुशल मंगल चल रहा था। फिर किसी ने बोला कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट क्यों नहीं बन जाते, आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे तो आप आपके क्लाइंट को टैक्स प्रैक्टिस के अलावा बाकी प्रैक्टिस, बाकी सर्विसेज भी आप दे पाएँगे, टैक्स कंसल्टेंसी के साथ साथ बाकी। तो आप ठीक है, पहले एक सर्विस आप देते, आप मल्टीपल सर्विस दोगे, एक ही क्लाइंट से आप बहुत ज्यादा कमाओगे। तो बंदा बोला बिल्कुल ठीक है भाई। फिर लॉयर के बाद में बंदा became chartered accountant, became CA और प्रैक्टिसिंग एज सीए शुरू कर दिया, बढ़िया पैसा कमाना शुरू कर दिया। लेकिन इसने प्रोफेशनल मिसकंडक्ट, उसने कुछ गलत काम कर दिया, प्रोफेशनली कुछ गलत काम कर दिया, उसने प्रोफेशनल मिसकंडक्ट कर दिया, ठीक है। And as a consequence COP was suspended. COP suspend कर दी गई फॉर सिक्स मंथ्स। छह महीने के लिए सीओपी को सस्पेंड कर दिया गया। अब छह महीने के लिए सीओपी को सस्पेंड कर दिया गया दोस्तों। अब बंदा बहुत, अरे यार ये सीए इंस्टीट्यूट ने मेरी बैंड बजा दी, ठीक है, अब छह महीने के लिए मैं प्रैक्टिस नहीं कर सकता एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट। अब बंदे ने इंस्टीट्यूट को लेटर भेजा, बंदे ने इंस्टीट्यूट को लेटर भेजा, लेटर टू आईसीएआई, और उसमें बोला कि देखिए इंस्टीट्यूट, सीए बनने से पहले मैं टैक्स की प्रैक्टिस करता था एज अ लॉयर, तो मैं समझता हूं आपने मेरा सीओपी कैंसिल कर दिया है, मुझे अलाउ करिए कि मैं एज अ लॉयर टैक्स की प्रैक्टिस मैं करता रहूं कम से कम अगले छह महीने के लिए। Allow me to practice as lawyer for next six months, please मुझे अलाउ कर दीजिए। इंस्टीट्यूट ने इस बात को बहुत गहराई से समझा, बहुत गहराई समझा कि भाई बंदा बोलता है कि मैं as a chartered accountant practice नहीं करना चाहता, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट मैं प्रैक्टिस नहीं करना चाहता, एज अ लॉयर मैं प्रैक्टिस करना चाहता हूं टैक्स की। इंस्टीट्यूट ने इस बात को बहुत अच्छे समझा और इंस्टीट्यूट ने बोला कि एक बार आप जब चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाते हो, once you become a chartered accountant, ठीक है, तो जो सीए रिलेटेड जितने भी काम है, CA related services can be given only in a capacity of a chartered accountant. आप जो सीए रिलेटेड जो भी काम है वो आप कर सकते हैं सिर्फ सीए कैपेसिटी में। आप आपकी लॉयर की कैपेसिटी यूज करके टैक्स का काम कर लेना, सीएस की कैपेसिटी यूज करके लॉ का काम कर लेना, ठीक है, आप कॉस्ट अकाउंटेंट की कैपेसिटी यूज करके कॉस्टिंग का काम कर लेना, या फिर आप ग्रेजुएट बनके अकाउंटिंग का काम कर लेना। आप आपकी अलग-अलग कैपेसिटीज में सीए रिलेटेड सर्विसेज नहीं दे सकते।
You cannot do that. अगर आपको सीए रिलेटेड सर्विसेज देना है तो सिर्फ सीए कैपेसिटी में ही आप दे सकते हो, तो सीए कैपेसिटी में ही आपको देना पड़ेगा भाई साहब, सीए कैपेसिटी में आपको काम करना पड़ेगा एक प्रॉपर सीओपी के साथ में। तो बेसिकली क्या बोला इंस्टीट्यूट ने? इंस्टीट्यूट ने सिंगल कैपेसिटी की बात की, one CA, all CA related services can be given in CA capacity only. With valid COP. आपको वैलिड सीओपी, सिर्फ सी, एक बार आप सीए बन गए तो सीए रिलेटेड सर्विसेज देने के लिए आप सिर्फ एक ही कैपेसिटी यूज कर सकते हो, दैट इज सीए की, और आपको उसमें आपको एक वैलिड सीओपी लगेगा तभी आप ये दे सकते हो। Cannot use other capacities, other capacities for giving CA related services even if it is allowed as per other laws. माना इनकम टैक्स वाले बोलते होंगे कोई भी टैक्स प्रिपेयर की एग्जाम करके टैक्स की सर्विसेज दो, रिटर्न फाइल करो। जीएसटी लॉ बोलता होगा कोई भी जीएसटी के सर्विसेज कर सकता है, होंगे अदर लॉज जो आपको अलाउ करते हैं, लेकिन सीए एक्ट, सीए एक्ट आपको बोलता है कि आप इस ये जो बाकी कैपेसिटीज है इसको यूज नहीं कर सकते। तो एंड रिजल्ट ये है, cannot practice as cannot provide tax services as lawyer. बहुत इंपॉर्टेंट केस, सेम केस एग्जाम में आ चुका है कि, अ, टैक्स सर्विस देना चाहते हैं as a lawyer, tax service देना चाहते हैं as a tax preparer, GST service देना चाहते हैं एज अ जीएसटी एडवाइजर, आप बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं यूज कर सकते। बड़ी प्यारी चीज है, आपकी सिर्फ सिंगल कैपेसिटी रहेगी। आई होप आपके दिमाग में क्लैरिटी है, इसको हम अच्छे से लिखेंगे और तो और क्लैरिटी बढ़ेगी। देखिए जब मैं आपको समझाता हूं तो 50-60% क्लैरिटी बनती है, फिर जब मैं लिखवाता हूं तो 150% क्लैरिटी बनती है, ठीक है, और रिवाइज करवाता हूं तो 200% क्लैरिटी बनती है। ये एक प्रोसेस है जिससे आपको गुजरना है। Now they can only appear before income tax tribunal as a chartered accountant in practice. आप, आप, ठीक है, सीए रिलेटेड वर्क अगर आप करना चाहते हो ओनली इन सीए, आपको सीए कैपेसिटी यूज करना पड़ेगा। आप लॉयर की कैपेसिटी यूज नहीं कर सकते कि लॉयर की कैपेसिटी में कंसल्टेंसी दे रहा हूं, लॉयर की कैपेसिटी में इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल में केस लड़ रहा हूं, not allowed. Single capacity, single capacity दोस्तों। A member of the institute cannot practice in any other capacity separate from their membership, separate from their membership in the institute. Misconduct के consequences क्या होंगे? A chartered accountant removed from membership due to professional or other misconduct cannot appear before tax authorities or other bodies in capacity as a member, removed from membership in capacity as a member during the removal period. Practice नहीं कर सकते ना सीए कैपेसिटी में, ना प्रैक्टिस कर सकते अदर कैपेसिटीज में अगर आपका, ठीक है, रिमूव्ड फ्रॉम मेंबरशिप है, और भी बुरी बात हो गई है। मस्ट पे एनुअल फीस आप पे करिए और नहीं करोगे तो उसकी वजह से भी दिक्कत हो जाएगी। ये बहुत कॉमन सेंस वाली बात है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर जैसे आपके सेम मेंबरशिप की फीस नहीं पे करोगे तो आपको रिमूव कर दिया जाता है। सीओपी की भी फीस है, लगभग आप मान के चलिए दस हजार के आसपास मैं हर साल पे करता हूँ सीए इंस्टीट्यूट के, इनफैक्ट सभी मेंबर्स पे करते हैं, ठीक है, फॉर membership fees and COP fees. I am a COP holder, तो दोनों का मिलाकर पे करना पड़ता है, ठीक है। अ, आप एसोसिएट हो या फेलो हो उसके ऊपर फीस डिपेंड करता है, आप मेंबर के साथ में सीओपी है कि नहीं उस पर डिपेंड करता है, आपकी एज पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। उसमें डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है। और कैंसलेशन हो सकता है आपका सीओपी इन सर्टन सर्कमस्टांसेस। आइए, ये ए कैटेगरी टॉपिक है, इसको हमको बड़े प्यार से बहुत अच्छे से इसको लिखना है हमको। आइए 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 सेक्शन 6 के बारे में लिखिए दोस्तों। तो बहुत ही सिंपल बात बोली है। पहला, पहला बहुत सीओपी, पहली बहुत इंपॉर्टेंट बात की है, COP is mandatory if CA wants to practice, COP is mandatory. COP लेना ही पड़ेगा। After taking COP, member will be considered in practice. जैसी सीओपी ले लोगे आपको इन प्रैक्टिस बोला जाएगा। Some members are deemed to be in practice, ठीक है, हम लोग देखेंगे इसको। And all relevant CA Act sections, rules, regulations will get applicable.
तो बहुत सिंपल सी बात है, सीओपी लेना ज़रूरी है, तभी आप प्रैक्टिस कर पाएंगे। जैसे ही आप सीओपी लेंगे you will become a practising chartered accountant. कभी-कभी मेंबर्स को डीम कर दिया जाता है as a practising chartered accountant और उनको सभी सेक्शंस, रूल्स, रेगुलेशंस लगा दिए जाते हैं, ठीक है। सो सीओपी इज मैंडेटरी, बहुत सिंपल सी बात। फिर वेदर प्रैक्टिसिंग इन और आउटसाइड इंडिया, आप इंडिया में प्रैक्टिस करना तो बाहर करना चाहते हो, लग जाएगा आपको, ठीक है। फिर आपकी बात आती है सिंगल कैपेसिटी की। Once person becomes CA, he can do, he can provide CA related, he can provide CA related services only in capacity of CA. आप माना आपके पास में बहुत सारी अलग-अलग डिग्रीज होंगी, आपके पास में बहुत सारी एलिजिबिलिटीज होंगी, आप लॉयर होंगे, आप सीएस होंगे, आप सीएमए होंगे, आप ग्रेजुएट होंगे, ठीक है। इसी का मतलब cannot use other capacities to provide CA related services like lawyer, आपके लॉयर है, आपके कंपनी सेक्रेटरीज है, आपके सीएमए है, एक्सेट्रा। आप ये कैपेसिटीज को यूज नहीं कर सकते। आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, बस ये रिक्वायरमेंट है, ठीक है। If COP membership is removed then cannot use other capacities. So cannot practice during time of removal or suspension. Removal बोलो, सस्पेंशन बोलो, एक ही बात है। मैंने बोला आपको कि बहुत ज्यादा don't be finicky sir, removal word use करना क्या, कॉन्सेप्ट आज भी किंग है, मुद्दे आपको पता होने चाहिए, अपनी लैंग्वेज में समझाइए, सामने वाला खुश हो जाएगा आपकी बातों को देखकर। बस आपको यही बात आपको बतानी थी, यही आपके अमृत पॉइंट्स है, यही आपके अमृत पॉइंट्स है जो आपको बताना था कि सीओपी जरूरी है, सीओपी इज मैंडेटरी, उसके बिना आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते, ठीक है। और आपके पास सिर्फ सिंगल कैपेसिटी है अब, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट ही आपको प्रैक्टिस, सीए रिलेटेड काम जो है एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट जनरली जो काम प्रोवाइड करता है, हमारे जो सब्जेक्ट्स वाले काम है उसका प्रोवाइड करता है, ठीक है, वो सारे काम सिर्फ आप एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट दे सकते हैं, बाकी कैपेसिटीज को आप यूज नहीं कर सकते। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये सबसे इंपॉर्टेंट था, ठीक है। एग्जाम में बार-बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, एज अ लॉयर प्रैक्टिस कर सकते हो क्या? नहीं। क्या आप एज अ जीएसटी, अ, असिस्ट, आप जीएसटी असिस्टेंट? नहीं। एज अ टैक्स प्रिपेयरर? नहीं। आपको आंसर कैसे लिखना है, अब इसमें आंसर कैसे लिखना है, ठीक है, हाउ टू राइट आंसर। पहला, चार पार्ट्स में आपको आंसर लिखना है। पहला, आपको रेफरेंस देना है, जो भी रेफरेंस आपको देना है, मैं इन जनरल बता रहा हूं, जो भी एक्ट लगता है वो एक्ट के बारे में, सेक्शन के बारे में, उसके अंदर के रूल्स के बारे में बात करिए, या फिर एक्ट के अलावा हम पढ़ेंगे कारों के क्लॉजेस, उसके बारे में बताइए, या फिर आपका कोई भी ऐसे आपका रेलेवेंट है उसके बारे में बताइए। रेफरेंस देने के बाद में ये लोग क्या रिक्वायरमेंट्स है या फिर क्या कंटेंट है, ये लोग क्या बातें बोलते हैं उसके बारे में प्रॉपर हेडिंग दीजिए, छोटे-छोटे हेडिंग सब हेडिंग दीजिए। आप जब हेडिंग सब हेडिंग देते हैं ना तो सामने वाले को पता चलता है आपके पास में कितना नॉलेज है। बहुत सी बार वो पढ़ेगा भी नहीं। हेडिंग के ऊपर एक गैप होता है, बाजू में एक गैप होता है, तीन लाइन अपने आप आपके कवर हो जाते हैं। रिक्वायरमेंट्स, पूरा केस डिस्कशन करिए, पूरा केस जो भी इंपॉर्टेंट है फिर से लिखिए। अरे भाई नेकी और पूछ पूछ, आपको बस केस की बातें वापस समझानी है और फिर आपको कंक्लूजन देना है। Then you have to give conclusion. सीधा कंक्लूजन दे दिया तो मजा नहीं आएगा आंसर। तो चार पोर्शन में मैं क्वेश्चन बैंक पे भी नहीं जा रहा हूं क्योंकि बहुत बहुत ज्यादा सिंपल केस है, बहुत सिंपल, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत सिंपल केस है। और मैं आपको बता रहा हूं जितना हम लोग लिख रहे हैं वो मजेदार है, उतनी दिमाग याद रखो और उसी को सेंटेंस फॉर्म में अपनी लैंग्वेज में लिखिए। ये सबसे आसान चीज है और यही आपको फॉलो करना है। पूरा कोर्स जैसा मैं बता रहा हूं, बच्चों को ऑडिट में बहुत तकलीफ जाती है, बहुत परेशान होते हैं, लेकिन जो मैं अप्रोच आपको बता रहा हूं मेरे साथ साथ में चलिए, मेरे साथ साथ में चलिए, जैसे मैं बता रहा हूं वैसे चलिए, ठीक है। तो <laughs> कि भाई मेरी हैंडराइटिंग इतनी अच्छी कैसे होगी, ठीक है, हो जाती है बेटा, बहुत प्रैक्टिस की मैंने तो हैंडराइटिंग बहुत अच्छी हो गई अब मेरी, ठीक है। Now how to write answer, बिल्कुल ये प्यारा सा ऐप है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज हम लोगों ने पढ़ी। Now cancellation and restoration of COP, ये सी कैटेगरी टॉपिक है। C regulation 10 said that certificate can be cancelled if holder's name is removed. अगर आपका नाम निकल जाए रजिस्टर से, आप बेसिक आप मेंबर ही नहीं है, आपका नाम निकाल दिया जाएगा। आपको सीओपी मिला था फॉल्स इंफॉर्मेशन, आपने झूठी जानकारी दी थी कि आपने आपकी आर्टिकलशिप ट्रेनिंग कर ली और सब कुछ झूठा दिया था, नाम निकाल दिया जाएगा। बंदा प्रैक्टिस में ही नहीं है, अब cease to be in practice, ठीक है, प्रैक्टिस ही नहीं करता बंदा, बंदा ने प्रैक्टिस छोड़ दी, बंदा जॉब में चला गया, अपने आप उसका सीओपी कैंसिल कर दिया जाएगा, जॉब या बिजनेस में चला गया। Annual fees not paid by thirtieth September, same है यहां पर, थर्टीएथ सितंबर तक आपको पे करना पड़ता है, वापस आपका नाम निकाल दिया जाएगा। अगर कोई चाहे तो सरेंडर भी कर सकता है कि प्लीज मेरा सीओपी कैंसिल कर दीजिए, सेक्रेटरी आईसीएआई को आप भेज दीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है।
आपका रिस्टोर भी हो सकता है। एप्लीकेशन दीजिए, एप्लीकेशन दीजिए, फीस भरिए, रिस्टोरेशन भी। उसमें सेम, अ, उसमें सेम चीज़ है कि, अ, आप अगर फीस पे कर देते हो थर्टीएथ, अ, आप फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले, तो सेम डेट से आपका रिस्टोरेशन हो जाएगा। एकदम सी कैटेगरी टॉपिक है, कोई लोड लेने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट में लिखवा देता हूं मैं आपको, ठीक है, एकदम शॉर्ट में लिख लेंगे तो बात बन जाएगी। C category topic, don't take, don't worry a lot about it. आप बिल्कुल इसके बारे में चिंता मत करिए। 740 आपका cancellation and restoration of COP, ठीक है। तो इसमें आप बताएंगे कि यस, आप कैंसलेशन के बारे में बताइए और रिस्टोरेशन के बारे में बताइए। सिंपल सी तो बात है। COP will be cancelled, C will be cancelled if, सबसे बड़ी बात, अगर रिमूव्ड, रिमूव्ड मेंबरशिप से अगर किसी ने निकाल दिया, ठीक है, तो फिर आप मेंबर ही नहीं हो आप। अरे भैया आप मेंबर ही नहीं हो। If you are not a member, if you are not a member, your name will be removed. अगर if you are not a member, COP will automatically get cancelled. उससे थोड़ी छोटी बात, ठीक है, सीओपी मिली आपको on the basis of false information, वापस आपका सीओपी कैंसिल कर दिया जाएगा। बहुत सिंपल। मेंबर स्टॉप्ड प्रैक्टिस, वो जॉब करने लग गया है, बिजनेस करने लग गया है, उसका सीओपी कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। सीओपी फीस नहीं पे की, फिर सीओपी कैंसिल कर दिया जाएगा, या फिर सरेंडर हो सकता है। देखिए पांच कैंसिलेशन के पांच सिंपल कारण हो गए। सबसे, सबसे सीवियर मेंबरशिप रिमूवल, उसके बाद में फॉल्स जानकारी देना, उसके बाद, अ, मेंबर प्रैक्टिस करना बंद कर देना, ठीक है, COP, uh, not paid COP fees, COP fee भेजने की सरेंडर, कैंसलेशन, भैया रिस्टोरेशन हो जाएगा, क्या प्रॉब्लम है, रिस्टोरेशन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, restoration will be done. Restoration कैसे होगा, बहुत सिंपल चीज है रिस्टोरेशन के लिए। बिकम एलिजिबल, मेंबरशिप को ऑब्टेन कर लीजिए, ठीक है, मेंबरशिप को ऑब्टेन कर लीजिए, जो आ, आपके प्रॉब्लम्स थे, basically become eligible, problem solve कर दीजिए, मेंबरशिप ऑब्टेन कर लीजिए, फीस पे कर, जो भी था आपका अरियर्स था वो पे कर दीजिए, एलिजिबल हो जाइए, एप्लीकेशन भेजिए, आपकी जो फीस, आप फीस है वही आपके अरियर्स, आपकी जो पुरानी फीस है वो सीओपी, अ, अ, पुरानी फीस वो पे कर दीजिए, अभी वापस, अ, सीओपी के लिए जो फीस लगती है वो पे कर दीजिए, सारी फीस पे कर दीजिए, बिकम एलिजिबल, सेंड एप्लीकेशन, ठीक है, एंड सिंपल। और, अ, आपका date of restoration is similar to date of restoration of membership, बिल्कुल वैसा ही है। तो आपके बस कैंसलेशन और रिस्टोरेशन के बारे में बताइए और बस खत्म हो जाएगा, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं है, देयर इज नथिंग एल्स, ठीक है। आइए दोस्तों, now we go to very very important, uh, concept, extremely important. अब वापस मैं आपको कैटेगरी ए टॉपिक बता रहा हूँ, बहुत ही सिंपल सा। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, अ, ये जो प्रोफेशनल एथिक्स चैप्टर है इसमें बैकग्राउंड डिस्कशन बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, बहुत सिंपल सा होता है और बहुत सिंपल सिंपल बातें होती है इसके अंदर, ठीक है। अ, बहुत हम लोग प्रैक्टिकल एस्पेक्ट देखते हैं, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट हम लोग देखेंगे भी, लेकिन बहुत, अ, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। जहाँ पे ज़रूरत होगी वहाँ पे मैं डेफिनेटली अंदर लेकर जाऊँगा, आप मेरे पर विश्वास करिए, मैं आपको 80 प्लस दिलवाऊंगा। यस, 80 प्लस दिलवाऊंगा, बस मैं जो बोल रहा हूँ वैसा आप फॉलो करते जाइए, ठीक है।
तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, सिंपल सा बैकग्राउंड है। देखिए, जैसे ही आप सीओपी लेते, जैसे ही आप सीओपी लेते हैं, सीए एक्ट के, सीए एक्ट के सेक्शंस, उसके रूल्स, रेगुलेशंस आपको एप्लीकेबल हो जाते हैं। बहुत सारी चीज़ें आपको एप्लीकेबल हो जाती है, उसके हिसाब से आपको काम करना पड़ता है। बेसिकली बहुत सोच समझ के फिर आपको काम करना पड़ता है, जिम्मेदारी से आपको काम करना पड़ता है। तो कुछ होशियार लोगों ने क्या किया, बिना सीओपी लिए सीए रिलेटेड सर्विसेज देने लग गए। तो इंस्टीट्यूट ने बोला, होशियार बन रहे हो, होशियार बन रहे हो, ठीक है, रूल्स रेगुलेशन से बचने के लिए सीओपी नहीं ले रहे हो, बिना सीओपी के काम कर रहे हो, कर लो, हम आपके ऊपर एक डीमिंग फिक्शन लगा देंगे that you are members deemed to be in practice, आपको members deemed to be in practice हम लोग बना देंगे। तो आ, बहुत ही सिंपल सा आ, आ, उन्होंने किया है। इन्होंने, ठीक है, एक लिस्ट दी है कि ये एक्टिविटीज अगर आप परफॉर्म कर रहे हो, if you are performing these activities, तो आपको डीमिंग फिक्शन लग जाएगा, you will be deemed to be in practice. So basically there is a list, there is a list of CA related services. CA related service होती क्या है? बहुत सिंपल सी सीए रिलेटेड सर्विसेज होती है। अगर आ, आप अकाउंटिंग का काम करोगे, ठीक है, वो सीए रिलेटेड सर्विस है। आप ऑडिट का काम करोगे, वो सीए रिलेटेड सर्विसेज है, ठीक है। आप रिप्रेजेंट कर रहे हो क्लाइंट को, वो सीए रिलेटेड सर्विसेज है। आप कॉस्टिंग फाइनेंस कंसल्टेंसी दे रहे हो, वो सीए रिलेटेड सर्विसेज है, एंड सो ऑन। तो एक, एक सिंपल सी प्यारी सी लिस्ट दी हुई है और हमने उस लिस्ट को बहुत एक प्यारे से सीक्वेंस में अरेंज किया हुआ है, बहुत प्यारे सीक्वेंस में अरेंज किया हुआ है ताकि आपके दिमाग में फिट बैठ जाए। दोस्तों, जैसा मैं आपको बता रहा हूं, ये मुझे बार-बार आपको बताना पड़ता है क्योंकि सीए एक्ट एक बहुत सिंपल सा प्रिंसिपल बेस्ड एक्ट है। आप एग्जैक्टली एक एक सेक्शन के वर्डिंग्स और इंटरप्रिटेशन ये पढ़ने का तरीका नहीं है। जो मैं आपको पढ़ने का तरीका बता रहा हूं वो फॉलो करिए। एक्ट, उसके रूल्स रेगुलेशंस को मिलाकर जो एक बहुत सिंपल सी चीज है वो आपको बता रहा हूं, और आपको भी इत-, ऐसे ही पढ़ना है, ऐसे ही याद रखना है, ऐसे ही अप्लाई करना है, ठीक है। डीटीआईटी में होता होगा कि आप एग्जैक्टली वो सेक्शन, सब सेक्शन, क्लॉज, वॉज को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देकर रीड करना, वर्डिंग्स निकालना, इंटरप्रीट करना, अप्लाई करना, वैसे नहीं पढ़ा जाता है सीए एक्ट। सीए एक्ट वैसे नहीं पढ़ा जाता है। जितने जल्दी आप ये समझ जाओगे उतना बड़ा प्यारा सिंपल लाइफ चलेगी। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, जैसा मैं आपको बता रहा हूं वैसे आप चलिए, मेरे साथ साथ में चलिए, लाइफ एकदम आसान रहेगी, सिंपल सी रहेगी, ठीक है। आइए, इनफैक्ट हमारे टाइटेनियम बुक में बड़ी प्यारी तरीके से दिया है, लेकिन उससे भी प्यारा, उससे भी प्यारी समरी हम लोग हैंड रिटन बना रहे हैं। और आप ये समरी जितना शॉर्ट में आप लिखेंगे, जितना कम जगह में लिखेंगे, उतना बेस्ट रहेगा आपके रिवीजन के लिए, ठीक है। तो उस तरीके से आप इसको लिखिए। बस मुझे एक आइए मेंबर्स डीम टू प्रैक्टिस पे जाते हैं। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, क्लास हमारी टेन थर्टी तक चलेगी, ठीक है। आ, तीन घंटे बोला जाता है, लेकिन बीच में ब्रेक होता है, थोड़ा हंसी मजाक होता है, जो अल्टीमेटली लेक्चर निकलता है फिर तीन घंटे के हिसाब से निकलता है। तो साढ़े दस तक आप मेंटली प्रिपेयर रहिए। अगर किसी का ऑफिस है तो मैं आपको बोलूँगा कि आप लाइव स्ट्रीम, आप लाइव स्ट्रीम देखते जाइए साढ़े दस बजे तक। आप ट्रैवल के दौरान देख सकते हैं, ठीक है, या फिर आप बाद में कभी भी आधे घंटे का लेक्चर, क्योंकि हम डेली बेसिस पे उसको अपलोड कर देते हैं, और अगर आधे घंटे का आपका बच जाता है तो बाद में कभी भी शाम में देख लीजिए, लेकिन रोज का रोज एक लेक्चर खत्म कर दीजिए। आधे घंटे का आप बाद में देख लीजिएगा उत, और उतना आप लिख लीजिएगा, ठीक है। But then let's not compromise with the time, ठीक है, ठीक है। और पहले कुछ आप मान के चलिए चार पांच लेक्चर्स रहेंगे यूट्यूब के ऊपर, और उसके बाद में हम शिफ्ट हो जाएंगे। आ, कल से ही हम लोग ऐप के ऊपर भी स्ट्रीमिंग शुरू कर देंगे। So will be live on YouTube also and will be live on the app also. तो आपको आपका ऐप आपका ट्राई करना है, आपको मोबाइल पे ट्राई करना है, आपको लैपटॉप पे ट्राई करना है। हमारा जो ऐप है वो मोबाइल पे भी चलता है और लैपटॉप पे भी चलता है, one at a time of course. या तो आपका मोबाइल पे लाइव चलेगा या तो आपका ऐप के ऊपर लाइव चलेगा, दोनों में से एक चलेगा। और लाइव के बाद में भी आपको रिकॉर्डेड वर्जन भी मिलता है, वन पॉइंट फाइव व्यूज अनलिमिटेड वैलिडिटी, तो कोई चिंता की बात नहीं है। तो लाइव वालों के पास में थोड़ा सा एडवांटेज होता है कि लाइव भी देखने का मजा मिल रहा है और उसके बाद में बैकअप भी मिल रहा है। जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं बच्चों, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेढ़ वन पॉइंट फाइव व्यूज है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और क्योंकि मैं इतना इतना प्यारा मैं पढ़ा रहा हूँ, आपको चिंता ही नहीं, वापस देखने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। हैंड रिटन नोट्स है और आपको रिवीजन भी मिल रही है दोस्तों, you are getting revision also, तो आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आइए मेंबर्स डीम्ड इन प्रैक्टिस, तो इनका कहना है कि आपके membership classes, there two categories of member, those in practice, दो लोगों के तरह के लोग होते हैं, दो those in practice and other occupation, is can be business और बिजनेस और जॉब। अरे भाई ठीक है। अब प्रैक्टिस मतलब क्या? It include CAs who are having COP, जिनके uh, जिनके पास में सीओपी है या फिर deem to be in practice. तो chartered account practice can be COP holders या फिर जिनको डीमिंग फिक्शन लगा दिया है, deem to be in practice कर दिया है।
अब members deemed to be in practice, अब member of the institute shall be deemed to in practice when individually, वो खुद अकेले या फिर पार्टनरशिप में with chartered account in practice और in partnership with member of such other recognized profession as may be prescribed. हम लोग आगे जाकर पढ़ेंगे हम पार्टनरशिप कौन से लोग के साथ में कर सकते हैं। We can do partners partnership with chartered account in practice, we can do partner with, uh, recognized professional bodies, uh, in consideration for remuneration, पैसों के लिए, रिसीव्ड और टू बी रिसीव्ड, ठीक है। Performs below given list of activities. अगर तो कोई भी बंदा बहुत सिंपल सा है, अकेले काम करे या किसी के साथ पार्टनरशिप में काम करे और पैसों के लिए, फॉर रेम्यूनरेशन, ठीक है, पैसों के लिए अगर आप ये काम फ्री में कर रहे हो, आप फ्री में कर रहे हो, आप चैरिटी में ये काम कर रहे हो, अपने रिश्तेदारों के लिए काम कर रहे हो फ्री में, दोस्तों के लिए काम कर रहे हो, तो फिर इसमें डीमिंग फिक्शन नहीं लगता क्योंकि आप पैसों के लिए नहीं कर रहे हो। तो अभी हम एक लिस्ट देखने वाले हैं, बहुत सिंपल सा, कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर ये, अ, सीए रिलेटेड सर्विसेज करेगा, ये काम करेगा, तो he will be deemed to be in practice. लेकिन ये काम उसने फॉर रेम्यूनरेशन करना चाहिए, पैसों के लिए करना चाहिए, और वो भी कौन सी कैपेसिटी, प्रोफेशनल कैपेसिटी में, नॉट ए एम्प्लॉय कैपेसिटी। मतलब एज अ प्रोफेशनल वो सर्विस दे रहा है, खुद के नाम पे कॉन्ट्रैक्ट बना रहा है सर्विसेज देने का, रिटर्न अनरिटर्न जो भी है, रिटर्न हो ओरल हो। अगर वो एज ए एम्प्लॉय काम कर रहा है, एज ए एम्प्लॉय अगर वो काम कर रहा है तो deem to be in practice नहीं लगता, क्योंकि वो तो अपने मालिक के लिए काम कर रहा है और मालिक सर्विस दे रहा है सामने वाले क्लाइंट्स को, ठीक है। आइए इतना हम लोग थोड़ा सा लिखते हैं और फिर ये लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज जो है, जिसको हम लोग सीए रिलेटेड सर्विसेज बोलते हैं, वो हम लोग देखेंगे। सीए रिलेटेड सर्विसेज जो है, ठीक है नाउ, तो बहुत सिंपल सी बात, लेट्स सी गाइस, और ये पूरी लिस्ट हम लोग देखेंगे। And this is a category, very important. अब यहां पे दोस्तों ए कैटेगरी चीजें शुरू हो चुकी है। <laughs> फाइनली, अरे फाइनली तो आपने शुरू कर दिया सर ए कैटेगरी। अरे बस दोस्तों से ए कैटेगरी तो शुरू करे, करेंगे ही ना यार, क्या बात कर रहे हो यार आप। P dot seven forty, seven forty नहीं है, सेवन सिक्सटी है।
And, uh, let's see, very simple. So first point is members in practice. CA becomes practicing chartered accountant if takes COP from ICAI या फिर deemed to be in practice if he is doing CA related services. तो कोई भी बंदा प्रैक्टिस में कब आएगा? अगर वो COP ले लेगा तो प्रैक्टिस में आ जाएगा, या फिर जब उसको डीम्ड कर दिया जाता है, when he is deemed to be in practice, ठीक है, जब वो CA related services देगा। इसमें, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, कि ये जो पूरा काम है फॉर रेम्यूनरेशन होना चाहिए। हो सकता है कि रेम्यूनरेशन मिल चुका है, हो सकता है कि रेम्यूनरेशन आगे जाके मिलने वाला है, रिसीव्ड और टू बी रिसीव्ड, पैसों के लिए होना चाहिए। अ, तो अगर आप चैरिटी में काम कर रहे हो या अपने रिश्तेदारों के लिए काम कर रहे हो, दोस्तों के लिए काम कर रहे हो, तो वहाँ पर deem to be in practice का कॉन्सेप्ट नहीं लगता है। ये फॉर रेम्यूनरेशन होना चाहिए, for remuneration in professional capacity. As a professional खुद अपने नाम पे आप ये सर्विस दे रहे हो, ठीक है, ऐसा होना चाहिए। इसी का मतलब होता है not in capacity of employ, ये सारे काम जब एज ए एम्प्लॉय आप कर रहे हो अपने मालिक के लिए, तो आपका मालिक प्रैक्टिस में है, आप प्रैक्टिस में नहीं हो। तो बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। बस आपको ध्यान रखना है कि बंदा प्रैक्टिस में कब आता है, सीओपी लेने के बाद आता है या फिर उसके ऊपर डीमिंग फिक्शन लगा दिया जाता है जब वो सीए रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करे। और उसमें खास बात है, ये डीमिंग फिक्शन तभी लगता है जब वो फॉर रेम्यूनरेशन हो या फिर प्रोफेशनल कैपेसिटी में हो, not in a employ capacity, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट है कि सीए रिलेटेड सर्विसेज या फिर it is nothing but list of activities, it is nothing but list of activities, ठीक है। लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज में क्या आएगा? एक चीज मैं, एक चीज जो हम लोगों ने शुरुआत की उसमें मैं यहाँ पे बस एक नोट, जो पार्ट वन के सी एन ओज है वो हम बाद में कवर कर रहे हैं। कुछ बच्चों को कभी-कभी ऐसा लगता है सर आप करवाओगे कि नहीं करवाओगे, ठीक है। नाउ आइए, अब बहुत सिंपल सा, कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट, कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर प्रेजेंट करता है, अगर खुद को प्रेजेंट करता है, present himself, presents himself as a accountant, as an accountant to the public, CA बनने के बाद अगर आप लोगों को बोलते जा रहे हो कि हाँ मैं, मैं एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, ठीक है, मैं, मैं एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं अकाउंटेंट सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ, आप अगर ऐसा लोगों को बोलते जा रहे हो, ठीक है, तो डेफिनेटली आपको deem to be in practice मान लिया जाएगा कि भाई तुम एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट हो। डीमिंग सीए बनने के बाद अगर आप लोगों को प्रेजेंट करते हो, बोलते हो, अपने विजिटिंग कार्ड पे लिखते हो, तो आपको डीमिंग फिक्शन लग जाएगा। अगर आप एस्टैब्लिश करते हो, आप ऑफिस सेटअप कर लेते हो, सेटिंग अप एस्टैब्लिशमेंट, आप offering to, offering to perform accounting services, ठीक है, आप अगर सेटअप करते हो एस्टैब्लिशमेंट, ऑफिस बनाते हो ताकि उसके बेस पे आप लोगों को सीए की सर्विसेज प्रोवाइड कर सको, वापस डीम टू बी इन प्रैक्टिस। या फिर ऑफर करते हो, members deemed to in practice only when, when they are actively engaged in accountancy, but also when they offer. अगर आप offer to provide accountancy services regardless of what they act, whether they actually do so, regardless of whether they actually do so, तो अगर आप ऑफर करोगे, इफ यू ऑफर, ठीक है, अ, अगर आप अकाउंटेंसी सीए रिलेटेड सर्विसेज आप ऑफर भी करोगे तो deem to be in practice लग जाएगा। तो आप सीए बने, आपने लोगों को बोलना शुरू किया, डीम टू बी, एक लॉजिकल सीक्वेंस है, एक लॉजिकल सीक्वेंस में वेरी इंपॉर्टेंट, एक लॉजिकल सीक्वेंस में याद रखने के लिए, क्योंकि लंबी चौड़ी लिस्ट है, लॉजिकल सीक्वेंस में हम लोग चल रहे हैं, ठीक है। सीए बनने के बाद में आपने लोगों को बोलना शुरू किया, रिप्रेजेंट करना शुरू किया, डीम टू इन प्रैक्टिस। ऑफिस बनाया, deem to in practice. Services offer की, डीम टू बी इन प्रैक्टिस। अगर आप अकाउंटेंसी वाले काम में एंगेज हो जाते हो, अकाउंटेंसी वाले काम में आप एंगेज हो जाते हो, आप अकाउंट्स की कंसल्टेंसी देना शुरू कर देते हो, practice of accountancy, professional service और असिस्टेंट रिगार्डिंग अकाउंटिंग, आप अकाउंटिंग कंसल्टेंसी देना शुरू करते हो, अकाउंटिंग प्रोसीजर्स में हेल्प करते हो, रिकॉर्डिंग, प्रेजेंटेशन, ठीक है, आ, आप करना शुरू कर देते हो। तो आप अकाउंटेंसी वाला कोई भी काम, कंसल्टेंसी देना, अकाउंटिंग में सिस्टम डिजाइन कर देना, अकाउंटिंग में हेल्प कर देना, एंट्रीज पास करवा देना, will be deemed to be in practice. अगर आप ऑडिटिंग वाला काम करते हो, offers to perform involving auditing, कोई भी ऑफर किया, किसी भी तरीका कोई verification of financial transaction, records records कर दिया, डीम टू बी इन प्रैक्टिस। फिर इसके अलावा, इसके अलावा council can prescribe additional services. Council समय समय पे लिस्ट को बड़ा कर सकती है, ठीक है, कि ये ये काम भी सीए रिलेटेड सर्विसेज माने जाएँगे, और power to ICAI to provide, provide additional services as within the scope of chartered accountant practice. आज के दिन तक उन्होंने दो चीजों को प्रिस्क्राइब किया है। सबसे पहला रेगुलेशन 191 और दूसरा management consultancy and other services. और उन्होंने लिस्ट को आगे बढ़ाया, लिस्ट को आगे बढ़ाया, ठीक है। रेगुलेशन 191 हम लोग अभी देखेंगे, ठीक है, और, अ, आ, फिर उसके बाद में management consultancy and other services की लिस्ट लंबी है, उसको थोड़ा बाद में देखेंगे। रेगुलेशन 191 क्या बोला दोस्तों, बिल्कुल चिंता मत करिए, बहुत सिंपल से क्या बोलता है, member shall be deemed to be in practice if in his professional capacity, neither his personal nor his capacity as a employee. अगर अपने प्रोफेशनल कैपेसिटी में, वही हमने बोला कि खुद के नाम पर कॉन्ट्रैक्ट है तो प्रोफेशनल कैपेसिटी है। अगर अपने बॉस के लिए काम करोगे that is not a professional capacity. अपने दोस्तों के लिए काम करोगे, रिश्तेदार दोस्तों के लिए काम करोगे, that is not professional capacity. Act as पैसों वाला काम, बहुत ज्यादा अगर सेंसिटिव पैसों वाला काम करोगे, मैं अभी आपको ये बताऊंगा कि ये एग्जैक्टली क्या बोल रहे हैं। पैसों वाला काम, कंपनी के लिक्विडेटर, ट्रस्ट के ट्रस्टी, एक इंडिविजुअल की डेथ होती है तो विल के एग्जीक्यूटर, कंपनी में कोर्ट अपॉइंट करता है एडमिनिस्ट्रेटर, तुम कंपनी को संभालो छह महीने के लिए, तीन महीने के लिए, डिस्प्यूट चल रहा है, प्रॉब्लम चल रहा है। आर्बिट्रेटर, डिबेंचर होल्डर रिसीवर को अपॉइंट करते, एडवाइजर और रिप्रेजेंटेटिव इन कॉस्टिंग फाइनेंस टैक्स, उसके एडवाइजर या रिप्रेजेंटेटिव आप बनते हो, ठीक है। और इसके अलावा आप कोई अपॉइंटमेंट लेते हो बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और कोर्ट ऑफ लॉ, बड़े-बड़े लोग, एनी अदर लीगल अथॉरिटी, या फिर एक्ट करते हो एज अ सेक्रेटरी। सेक्रेटरी मतलब बहुत बड़े लोग हैं। सेक्रेटरी मतलब कौन? जो गवर्नमेंट में मिनिस्ट्रीज होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट में मिनिस्ट्रीज होती है, स्टेट गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज होती है, मिनिस्ट्रीज में सबसे पावरफुल आदमी होता है सेक्रेटरी। आपने सुना होगा डिफेंस सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी, ठीक है, होम सेक्रेटरी, सबसे पावरफुल आदमी जनरली आईएएस ऑफिसर्स होते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो सकता है चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को अपॉइंट किया है, इतने बड़े पोस्ट पे अपॉइंट करेंगे, वापस आपको deem to be in practice लग जाएगा। लेकिन अगर ये आप एज अ जॉब कर रहे हो और सैलरी कम फुल टाइम बेस पे कर रहे हो तो आपको डीमिंग फिक्शन नहीं लगता है। क्या लिखा है मैं आपको बताऊंगा, चिंता मत करिए, ठीक है, बताऊंगा मैं आपको, लिखते लिखते पूरा प्यार हो जाएगा आपको। बहुत सिंपल सी बात हम डिस्कस कर रहे हैं। ये लिस्ट के दो इंपॉर्टेंस है, जो लोग ये काम कर रहे हैं उनको डीमिंग फिक्शन लग जाएगा, और जो लोग प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंट सीओपी होल्डर्स, ठीक है, वो क्या-क्या काम कर सकते हैं वो हमको क्लैरिटी मिल रही है। देखो सीए रिलेटेड सर्विसेज डिफाइन किया जा रहा है, जो लोग ये काम कर रहे हैं उनको डीम टू बी इन प्रैक्टिस में कर लेंगे, और जो एग्जिस्टिंग प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो क्या-क्या काम कर सकते हैं, उनका स्कोप क्या है, रेंज ऑफ एक्टिविटीज क्या परफॉर्म कर सकते हैं, वो भी आ रहा है, ठीक है। चलिए यहां तक हम लोग लिखते हैं चीजों को। Let's see, let's write this, और आपके दिमाग में पूरी क्लैरिटी आ जाएगी। सीए रिलेटेड सर्विसेज में क्या क्या आएगा, तो इसको हम लोग एक लॉजिकल Logical, practical, logical practical sequence में हम लोग लिखेंगे इसको। आइए, ठीक है, लॉजिकल प्रैक्टिकल सीक्वेंस में इसको लिखते हैं। तो बहुत ही सिंपल सी बात, अगर सीए बनने के बाद में presents himself directly or indirectly as practicing accountant, CA बनने के बाद डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से डायरेक्टली बोल करके विजिटिंग कार्ड के थ्रू अगर आप लोगों को बोलते हो कि मैं एक प्रैक्टिसिंग बंदा हूं, तो डी-, तो आप खुद ही बोल रहे हो, तो deem to be in practice कर देंगे और सीए एक्ट जितने रूल्स रेगुलेशन है आपको लगा देंगे। तो सीए बनने के बाद में अगर प्रेजेंट करोगे खुद को, presents himself directly indirectly practicing chartered account, deem to be in practice. फिर सेट्स अप ऑफिस, ऑफिस बना लिया, deem to be in practice. Offers any CA related service, offer करते हो, ठीक है, भले ही इररिस्पेक्टिव ऑफ परफॉर्मेंस, अभी तक परफॉर्म किया कि नहीं वो जान दीजिए, ऑफर किया, deem to be in practice. Performs accountancy services. Accountancy services मतलब क्या होगा अकाउंटेंसी सर्विसेज में, ठीक है, कंसल्टेंसी देना कि अकाउंटिंग कैसे करना, सिस्टम सेटअप करके देना अकाउंटेंसी का, ठीक है, या फिर writing books, books of accounts लिख कर दे देना, अकाउंटिंग करके देना, या फिर परफॉर्म्स, ऑफर तो पहले ही कवर कर लिया हम लोगों ने, परफॉर्म्स एनी ऑडिट, ऑडिट जैसे ऑडिट रिलेटेड और वेरीफाई रिलेटेड कोई भी सर्विस देना, कोई भी सर्विस देना, वापस डीम टू बी प्रैक्टिस है। देखो ये कितना लॉजिकल सीक्वेंस है। खुद को प्रेजेंट करना, deem to be practice, office setup करना, deem to be in practice, offer करना, deem to be in practice, perform करना अकाउंटेंसी और उससे रिलेटेड काम, deem to be in practice, perform करना कोई भी ऑडिट या related verification, deem to be in practice. देखो बहुत सिंपल प्रिंसिपल ओरिएंटेड है दोस्तों, और उसको वैसे ही रखिए, ठीक है। बहुत सिंपल प्रिंसिपल ओरिएंटेड हम लोग चल रहे हैं, इसके ऊपर ही ऐसे ही केस आते हैं। ICAI can prescribe activities which will come in CA related services. ICAI has given number 1 regulation 191, दूसरा management consultancy and other services, MCOS बोलूंगा मैं। Two implications, two implications of CA related services. पहला implication, C is deemed, deemed to be in practice. जो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट काम करेगा deemed to be in practice. दूसरा implication, it explains scope of services which can be given by practicing CA, that is COP holder. एक COP holder क्या-क्या काम कर सकता है उसमें और क्लैरिटी भी मिलती है। तो बहुत सिंपल है दोस्तों, हम लोगों ने बताया कि मेंबर्स इन प्रैक्टिस मतलब क्या, दो तरह के लोग आते हैं मेंबर्स इन प्रैक्टिस में, और फिर हम लोगों ने ये बताया कि ये जो सी ए रिलेटेड सर्विस है एकदम बहुत लॉजिकल सीक्वेंस है, इसका लॉजिकल सीक्वेंस है, और ये लिस्ट को इंस्टीट्यूट बड़ा करता रहता है, बड़ा किया भी है, दो बार इसको बड़ा किया है रेगुलेशन 191 इशू करके और मैनेजमेंट कंसल्ट MCOS करके एक लिस्ट बनाकर, ठीक है। इसमें सेक्शन सबसेक्शन यहाँ पे कोई आपको कोई ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत, ठीक है। आप सिर्फ अगर आपको याद रखना ही है तो आप सिर्फ इतना याद रख सकते हो यहाँ पे कि members deemed to be in practice जो है, members deemed to be in practice, it is under, under section, under section 2 subsection 2 of CA Act, section 2 subsection 2 के अंदर ये पूरा डीमिंग फिक्शन का डिस्कशन है, डीमिंग फिक्शन का पूरा का पूरा डिस्कशन है, ठीक है। तो दो सिंपल सिंपल से, दो सिंपल सिंपल से इसके इंप्लीकेशंस है दोस्तों, two very simple implications are there. अब हमको अगला पॉइंट है ये रेगुलेशन 191, रेगुलेशन 191 जो है उसके ऊपर हमको बात करनी है दोस्तों। आइए, रेगुलेशन 191, इंस्टीट्यूट ने रेगुलेशन 191 इशू किया और उसमें उन्होंने बोला Following will be considered as कि भाई आप सीए रिलेटेड सर्विसेज दे रहे हो और आपको भी डीमिंग फिक्शन लग जाएगा, ठीक है। अब इन्होंने क्या-क्या इंक्लूड किया उसमें, मोटा-मोटी अगर मैं बोलूं, ठीक है, सेंसिटिव एक्टिविटीज, सेंसिटिव मनी रिलेटेड एक्टिविटीज, जैसे सेंसिटिव मनी रिलेटेड एक्टिविटीज, इसमें सबसे बड़ी होती है कंपनी। अगर कंपनी में कोर्ट अपॉइंट कर सकती है एडमिनिस्ट्रेटर, बहुत ही जिम्मेदारी वाला काम है। अगर आपको ये जिम्मेदारी वाला काम आपको मिला है, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटर, एक्चुअली एडमिनिस्ट्रेटर वाला काम आपको मिला है, ठीक है। और देखो याद रखने का एकदम तरीका भी बता रहा हूँ। एडमिनिस्ट्रेटर वाला काम मिला है, will be deemed to be in practice, बहुत सेंसिटिव काम है एडमिनिस्ट्रेटर वाला। या फिर जब भी कोर्ट अपॉइंट करती है, कोई डिस्प्यूट है कुछ भी, आ, भाई थोड़े समय के लिए आप कंपनी को संभालिए, थोड़े समय के लिए you see what's happening in the company, you only see, तो वो आपको एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट कर सकते हैं, they can appoint you as a administrator. या फिर आपको कंपनी में आर्बिट्रेटर, कंपनी में आर्बिट्रेटर अपॉइंट कर सकते हैं, भाई डिस्प्यूट्स आप रिजॉल्व करिए। या फिर जनरली डिबेंचर होल्डर, रिसीवर, या फिर भाई बहुत बड़ा आदमी होता है एडमिनिस्ट्रेटर, उससे थोड़ा छोटा होता है आर्बिट्रेटर। ऐसे ही याद रखने के लिए हम लोग सीक्वेंस क्रिएट कर रहे हैं। देखो कोई भी चीज को याद रखना है ना, ग्रुपिंग करो, पूरी चीज को एक साथ याद रखने के लिए मत जाओ, बहुत डिफिकल्ट होता है। आप ग्रुप करते जाओगे याद हो जाएगा। एज अ आर्बिट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेटर पहले हुए, आर्बिट्रेटर, उससे छोटे अगर आप लिक्विडेटर, उससे छोटे रिसीवर, ठीक है। कंपनी से रिलेटेड अगर ऐसे काम करोगे तो डीम्ड टू बी इन प्रैक्टिस। उससे छोटा ट्रस्ट, अगर, अगर आप किसी ट्रस्ट में ट्रस्टी बन जाते हो, पूरे ट्रस्ट को संभालने का, इंडिविजुअल विल है, एग्जीक्यूटर ऑफ विल, विल को एग्जीक्यूट करने वाले बन जाते हो, तो वापस डीम टू बी इन प्रैक्टिस लग जाता है। अगर ऐसे सेंसिटिव काम करोगे तो डीम टू इन प्रैक्टिस। फिर एडवाइजरी और रिप्रेजेंटेशन, भाई अकाउंट्स वाला काम तो कवर हो गया था, अकाउंट्स और ऑडिट हमारे ब्रेड एंड बटर है, लेकिन इसके अलावा भी तो और काम करते हैं ना हम लोग। एडवाइजरी या रिप्रेजेंट करते हैं क्लाइंट को, किसके अंदर? टैक्स के अंदर, ठीक है, टैक्स के अंदर। उसके बाद अगला पॉपुलर, सबसे पॉपुलर टैक्स, टैक्स के बाद ठीक है फाइनेंस के अंदर फाइनेंशियल एडवाइजरी रिप्रेजेंट करते हैं, टैक्स फाइनेंस, या फिर उसके बाद में कॉस्टिंग। देखो पॉपुलैरिटी के हिसाब से लिखा मैंने, टैक्स फिर फाइनेंस फिर कॉस्टिंग। तो वापस आप डीम टू बी इसमें आ जाओगे। या फिर आप कोई भी पोस्ट लेते हैं, if you taking any post, कोई भी आप पोस्ट ले रहे हो, पोस्ट या फिर आप ऐसा बोलिए appointment, appointment to post by, सबसे बड़ा होता है कोर्ट, या फिर उससे छोटा सेंट्रल गवर्नमेंट, या उससे छोटा स्टेट गवर्नमेंट। कोई भी पोस्ट गिवन बाय कोर्ट और सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, या फिर सेक्रेटरी टू मिनिस्ट्रीज, इतना बड़ा काम सेक्रेटरी टू मिनिस्ट्रीज, इतना बड़ा काम अगर आप करते हो, ठीक है, सेक्रेटरीज टू मिनिस्ट्री, वापस डीम्ड इन प्रैक्टिस, अनलेस, ये डीमिंग फिक्शन ये रिपीट हो रहा है जो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, अनलेस या फिर आप सिंपल लैंग्वेज लिखो, only if above services are given, आप खुद प्रोफेशनल कैपेसिटी, अगर आप प्रोफेशनल कैपेसिटी में काम कर रहे हैं, प्रोफेशनल कैपेसिटी, ठीक है, आप खुद ये कॉन्ट्रैक्ट अपने नाम पर दे रहे हो तो ही होगा, नॉट एम्प्लॉय कैपेसिटी और अपने दोस्त भाई रिश्तेदार पर्सनल कैपेसिटी, ये भी डिस्कस किया था, ये रिपीट हो रहा है। तो रेगुलेशन 191 में उन्होंने ऐसा आपको याद होना चाहिए, पैसों से सेंसिटिव जो चीजें हैं वो कवर की है, फिर उससे थोड़ा कम इंपॉर्टेंट एडवाइजरी और रिप्रेजेंटेशन कवर किया है, ठीक है, एडवाइजरी रिप्रेजेंटेशन वाला काम किया है, बहुत सेंसिटिव काम, थोड़ा कम सेंसिटिव, फिर अपॉइंटमेंट्स है by central government, central government और स्टेट गवर्नमेंट, या फिर सेक्रेटरीज टू मिनिस्ट्रीज। अगर मैं थोड़ा सा फिनिकी हूं, मैं सीक्वेंस को लेकर थोड़ा सा सीक्वेंस चेंज कर रहा हूं, आप चिंता मत करिए, आपने सीक्वेंस नहीं भी चेंज की तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं अगर बोलना चाहूँ तो मैं थोड़ा फिनिकी हूँ सीक्वेंसेस को लेकर। अगर आप पैसों वाला काम करते हो बहुत इंपॉर्टेंट, गवर्नमेंट की पोस्ट आप लेते हो, गवर्नमेंट की पोस्ट सेक्रेटरी बनते हो तो बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, या सेक्रेटरी बनते हो इक्वली इंपॉर्टेंट, या फिर एडवाइजरी करते हो, ये चार काम करोगे आप, डीम टू इन प्रैक्टिस है अंडर रेगुलेशन 191। वापस प्रोफेशनल कैपेसिटी में होना चाहिए, आपकी एम्प्लॉय कैपेसिटी और पर्सनल कैपेसिटी से कोई मतलब नहीं है। तो मैं जानता हूं दोस्तों लंबा चौड़ा है ये, कोई बात नहीं, ये आज के लिए आखिरी चीज है, ये आज के लिए, ये आज के लिए आखिरी चीज है, ठीक है। आज आपने इतना लिख लिया, समझ लिया, भैया लेक्चर सफल है, जिंदगी सफल है। आज का डीपीक्यू मैं आपको दूंगा, वो डीपीक्यू आपको सॉल्व कर लेना है, हमारे पोर्टल पे अपलोड कर, अपलोड कर देना है, आप सबको मैसेज में आ जाएगा, ठीक है। Toppers test, top W W dot toppers S test dot com, toppers test dot com पे जाना है, अपना registered email ID is user name and password, और ठीक है अपलोड कर देना। कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो एडमिन नंबर मैंने शुरुआत में दिया था, उनसे बात कर लेना, ठीक है, उनको व्हाट्सएप कर लेना, बात कर लेना, पता चल जाएगा।
मैं जो आपका Telegram ग्रुप है वहां पर भी इसको अपलोड कर दूंगा, इसके बारे में बता दूंगा। आइए खत्म करते किस्से को। फिर इसके अलावा जो, आ, ये रेगुलेशन 191 तो है ही, रेगुलेशन 191 है, ठीक है। इसके बाद management consultancy other services, management and other services, next concept number में इसको हम लोग डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट नंबर, ठीक है। फिर बस आखिरी के दो चीजें, then will through with the lecture. Deemed for limited purpose, deemed for limited purpose, ये क्या फंडा है सर? जनरली डीमिंग फिक्शन लगता है ताकि चार्टर्ड अकाउंटेंट के ऊपर सारे एक्ट्स, रूल्स, रेगुलेशंस को लगा दिया जाए और वो उसके हिसाब से काम करे, ठीक है, नहीं करेगा तो पनिशमेंट दे उसको। तो जनरली, अ, ऑब्लिगेशंस डालने के लिए deemed to be in practice आता है, लेकिन कभी-कभी deemed to be in practice आता है for limited purpose, an associate और a fellow of the institute who is a salaried employee, एक salaried employee of a chartered accountant in practice of और फर्म प्रैक्टिसिंग, एक सैलरीड, एक सीए अगर एज अ जॉब करता है दूसरे सीए इन प्रैक्टिस या फर्म इन प्रैक्टिस में, ठीक है, नॉट विदस्टैंडिंग सच, अगर जॉब कर रहा है, and members of any other professional bodies also, notwithstanding such employment will be deemed to be in practice for limited purpose of training. हम आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं डाल रहे, आपको एक राइट दे रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग है। जनरली आर्टिकल्स ट्रेन करने का पावर एक प्रोप्राइटरशिप चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास होता है जो सीओपी होल्डर है, या फिर partner of the CA firm के पास में होता है। इन ये लोग आर्टिकल ट्रेन कर सकते हैं, लेकिन इनके अंदर जो जॉब कर रहे हैं लोग, वो लोग भी, उनको भी बोला है कि हम आपको डीम कर देंगे इन प्रैक्टिस, ताकि आप भी, ठीक है, आर्टिकल ट्रेन कर सको। आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूं, ऐसे लोग एक आर्टिकल ट्रेन कर पाते हैं। तो इसलिए आप कभी-कभी आपने देखा होगा सीए फर्म में बड़ा इंटरेस्टिंग कि रजिस्ट्रेशन या तो प्रोप्राइटरशिप के अंदर, पार्टनरशिप के अंदर होता है, फिर कभी-कभी खासकर बिग फोर बड़े फर्म्स में जब कैपेसिटी फुल हो जाती है, एक चार्टर्ड अकाउंट कितने आर्टिकल ट्रेन कर सकता है उसकी भी कैपेसिटी होती है, मैक्सिमम 10। वो खत्म होने के बाद में रजिस्ट्रेशन, ठीक है, सीए एम्प्लॉय के अंडर किया जाता है और वो भी एक आर्टिकल ट्रेन कर सकता है, लेकिन बहुत लिमिटेड पावर्स है एक आर्टिकल ट्रेन करने के। तो कभी-कभी डीमिंग फिक्शन लगता है लोगों को पावर्स देने के लिए, ना कि ऑब्लिगेशन देने के लिए। बस ये एकमात्र एग्जांपल है। फिर सीए इन सर्विस, देखो जो बंदा जॉब कर रहा है आर्म्ड फोर्सेस में, आर्म्ड फोर्सेस में हमारे जो आर्म्ड फोर्सेस है, अगर आप मिलिट्री सर्विस दे रहे हो तो वहाँ पर भी, अ, अगर आप दे रहे हो तो बहुत सेंसिटिव काम कर रहे हो, आपको deem to be in practice मान लेंगे ताकि आप अच्छे से काम करें, हमारा सीए का नाम रोशन रखे आप, ठीक है। सर नेवी के बारे में कुछ बोला नहीं, अंडरस्टूड है दोस्तों, आप, इन्होंने आर्म्ड फोर्सेस बोला तो अंडरस्टूड है, फिर आप वो नेवी में हो या फिर आप वो, अ, एयरफोर्स में हो या मिलिट्री में हो, ऑटोमेटिकली कवर हो जाता है। नाउ तो deeming fiction on CAs in job, yes, limited purpose, if doing job under practicing CA or firm, then deemed to be in practice to give power to train one article, not for putting obligations. Normally, practicing CAs can train up to 10 articles, but here such CA in service can train one article.
फिर अगला job in deemed to be in practice so that CA behaves in ethical manner and helps nation, पूरे देश को फायदा। लेट्स फ्रीज गाइस, एक बार मैं आपको बता दे रहा हूं इसके अमृत पॉइंट्स। लंबा चौड़ा था ना दोस्तों, इसलिए अमृत पॉइंट आएंगे, ठीक है। अमृत पॉइंट हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। आइए, तो सिंपल अमृत पॉइंट क्या आया दोस्तों, ठीक है, कि पहले आपको बताना है मेंबर इन प्रैक्टिस सीओपी लेकर आ सकते हैं या डीमिंग फिक्शन भी लग सकता है। सीए रिलेटेड सर्विसेज में लॉजिकल फ्लो में क्या-क्या आता है, फिर ये लिस्ट को बढ़ाया जा सकता है। तो रेगुलेशन 191 के अंदर क्या-क्या आता है, रेगुलेशन 191 में दिया है, पैसों वाला काम करोगे deem to be in practice, बड़े-बड़े अपॉइंटमेंट्स है deem to be in practice, secretary हो deem to be in practice, या एडवाइजरी या रिप्रेजेंटेशन काम करते हो, हमारे सब्जेक्ट है tax finance costing, deem to be in practice. और एक कॉमन चीज पहले भी थी, प्रोफेशनल कैपेसिटी में होना चाहिए, नॉट इन एम्प्लॉय कैपेसिटी और पर्सनल कैपेसिटी। फिर कुछ जॉब वालों को भी डीम किया जाता है, पहले इसमें ऑब्लिगेशंस के लिए नहीं, पावर देने के लिए, और दूसरे इसमें ठीक है अच्छे से काम करे इसके लिए। तो अगर मैं अमृत पॉइंट्स, अगर मैं अमृत पॉइंट्स की बात करूं दोस्तों, तो आपको बताना है मेंबर्स इन प्रैक्टिस कैसे बनते हैं, ठीक है। फिर आपको CA related services list of activities, जो कि एक लॉजिकल फ्लो में है, एक बहुत ही लॉजिकल फ्लो में हमने डिस्कस किया है। फिर आपको बताना है कि इस लिस्ट को आगे बढ़ाया गया रेगुलेशन 191 में, पैसों वाले मामले, बड़े-बड़े पोस्ट वाले मामले, ठीक है, ये लिस्ट में दिया हुआ है। या अपने टैक्स रिप्रेजेंटेशन, चार तरह के लोगों को वापस डीम टू बी, चार तरह की सर्विस को वापस लिस्ट में लिया हुआ है।
Management consultancy and other services MCOS, ये हम लोग बाद में देखने वाले हैं। और कुछ लोग जो जॉब में थे उनको भी सीएज इन जॉब को भी डीमिंग फिक्शन लगाया गया, उसकी रीजन है। तो 1 2 3 4 5, पांच चीजें आपको अमृत पॉइंट में ध्यान रखनी है तो बात बन जाएगी दोस्तों, ठीक है। लेट्स फ्रीज, आज का सेशन खत्म करते हैं। I hope you loved it, you enjoyed it, आपके दिमाग में एब्सोल्यूट क्लैरिटी है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया, हम लोगों ने पहले इंट्रोडक्टरी बातें की, मेरे बारे में बात की, आपके, आ, आपके कोर्स के बारे में, आ, हमारे बैच के बारे में हम लोगों ने बात की, कोर्स के बारे में बात की। फिर हम आए सब्जेक्ट के अंदर, सब्जेक्ट में हम लोगों ने बात की, ठीक है, कि कितने पार्ट्स आपके होते हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो 20 मार्क का है, जो 24 मार्क पे जा सकता है, प्रोफेशनल एथिक्स हमने शुरू किया। उसमें हम लोगों ने पहले मेंबरशिप रिलेटेड बातें की, कौन बन सकता है मेंबर, ठीक है, कैसे मेंबर बनना, उसके डिस्क्वालिफिकेशंस क्या होते हैं, ठीक है, रिम कब निकाल दिया जाता है मेंबरशिप से, कैसे वापस आना मेंबरशिप में, मेंबरशिप से रिलेटेड बातें हमने डिस्कस की। फिर सीओपी से रिलेटेड बहुत इंटरेस्टिंग सीओपी रिलेटेड बातें हम लोगों ने डिस्कस की। फिर हम लोगों ने आखिरी में हम लोगों ने शुरू किया आज members deemed to be in practice. बड़ा प्यारा सा कॉन्सेप्ट था, ठीक है, और बहुत अच्छे से लेकर आए। तो आपको मोटा मोटी आज मेंबरशिप रिलेटेड बातें, सीओपी रिलेटेड हम लोगों ने बातें की, और फिर members deemed to be in practice, ठीक है। अभी ये सेशंस सारे के सारे सेशंस इंपॉर्टेंट है, हम बराबर चलते जाएंगे, जो लेस इंपॉर्टेंट है उनको हम उड़ाते जाएंगे, ठीक है। पी प्रोफेशनल एथिक्स में तो भी हम लिख रहे हैं, बाकी इसमें तो कोई लेस इंपॉर्टेंट चीज़ों को हम देखेंगे भी नहीं। और ये हैंड रिटन नोट्स आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। मैं इसको अपडेट भी कर दूंगा Telegram ग्रुप के ऊपर, आप बिल्कुल इसको एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। Bye bye everyone, I hope you loved it. Do put your lovely comments. अगर आपको बहुत मजा आया तो लेक्चर खत्म होने के बाद में आपके प्यारे प्यारे जो कमेंट्स हैं जरूर, इनफैक्ट रेगुलर बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे इन, अगर आप जब भी आप ये लेक्चर देख रहे हो, जब भी आप ये लेक्चर देख रहे हो, आप फीडबैक, सजेशंस हर लेक्चर के बाद आप लेक्चर नंबर लिख दीजिए, लेक्चर नंबर लिख दीजिए, और जो भी मिल लगता है आपको nine zero nine six double zero double zero double three, वहां पर आप इसको जरूर बता दीजिए, ठीक है। बाय बाय एवरीवन, कल मिलते हैं हम लोग।